हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET toppers. My name is nitesh devnani और chemistry educator and mentor. YouTube crash course में बेटा आप सभी बच्चों का स्वागत है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बेटा solid state को कवर करने वाले हैं। क्या हालचाल है सभी बच्चों के? सबसे पहले ये बताओ हालचाल क्या है। सबसे पहले ये बताएंगे बेटा हालचाल क्या है। Good morning, good morning everyone, good morning. क्या हालचाल? आ गए बेटा, आ गए, आ गए, आ गए, है ना। लेट हो गए आज हम, हैं? क्लास स्टार्ट हो चुकी है, क्लास स्टार्ट हो चुकी है, लेट हो गए बेटा आज हम थोड़ा सा, है ना। क्या करें बेटा, सर्दी इतनी है, एकदम से सर्दी बढ़ गई है यार, क्या बोलते हो। पहले इतनी सर्दी नहीं थी यार, तीन चार दिन पहले तक इतनी सर्दी नहीं थी, लेकिन एकदम से बेटा इतनी सर्दी बढ़ गई है, है ना। तो समझ रहे हो ना, सुबह के सारे कार्यक्रम बेटा लेट होते गए, है ना। लेट उठे और फिर हम लेट आए क्लास में। चलिए, जोश कैसा है, जोश कैसा है बेटा? आग लग जानी चाहिए थोड़ा सा बेटा चैट सेक्शन में, फटाफट बेटा जोश बताएंगे। solid state बेटा इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं, ठीक है। solid state हम लोग पढ़ेंगे। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, शानदार तरीके से पढ़ेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, बहुत सारी चीजें सीखेंगे, है ना। इमेजिन भी करेंगे, थ्री डी इमेजिन भी करेंगे, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है। जोश आए है, ओ हो हो, आग लगा दी सर, आग लगा दी सर, आग लगा दी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, प्रैक्टिस के लिए बेटा आपको पता चला, प्रैक्टिस के लिए बेटा नया टाइम अब हमने, नया टाइम अब हमने रखा है प्रैक्टिस के लिए। प्रैक्टिस के लिए बेटा अब जो टाइम है that is six P M. Six P M बेटा आज हम लोग solid state की प्रैक्टिस करने वाले हैं। प्रैक्टिस करने वाले क्या हाँ होंगी sir practice classes? Special class पर होगी। स्पेशल क्लासेस क्या होती है? एब्सोल्युटली फ्री होती है। अनअकैडमी ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ती है और आपको स्पेशल क्लास मिल जाएगी। आपको अगर कोड पूछे तो स्पार्टन लगा देना, ठीक है। यहाँ पे देखो बेटा चैट सेक्शन में देखिए पिन करा रखा है, चैट सेक्शन में देखिए बेटा पिन करा रखी है, फटाफट से एनरोल करेंगे। मैं आप लोगों का वेट कर रहा हूं, मैं आप लोगों का वेट कर रहा हूं, फटाफट से एनरोल करेंगे। छह बजे है आज बेटा, ना, अब से बेटा छह बजे ही लगेगी रेगुलरली, अब से बेटा छह बजे ही लगेगी। फटाफट से पिन करिए पहले से, फटाफट से जो पिन है आपकी उसको एनरोल करो, एनरोल करो, एनरोल करो, एनरोल करो। इसको आप फटाफट से एनरोल कर लीजिए। These are absolutely free, these are absolutely free. छह बजे अब आप लोगों की लगेगी। चलिए स्टार्ट करें, आ जाओ, आ जाओ बेटा, सेशन स्टार्ट करते हैं, सेशन स्टार्ट करते हैं, सेशन स्टार्ट करते हैं, सेशन स्टार्ट करते हैं। एक बहुत ही अमेजिंग ऑफर आप लोगों के लिए आया है, रिजॉल्व 2023, ठीक है, जिसमें आपको बेटा 23% ऑफ मिल रहा है और बहुत सारे बैचेस फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो आप लोग बेटा सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अगर 2023 एस्पिरेंट हैं आप तो आप बेटा 4 मंथ्स के लिए जा सकते हैं। कोड बेटा आपको स्पार्टन लगाना है और आप प्रॉपर मेरी मेंटोरशिप में भी आ जाएंगे। और अगर 2024 एस्पिरेंट है तो गो फॉर 18 मंथ्स और आप लोगों को ये सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, राइट राइट। कोड आप लोगों को बेटा स्पार्टन लगाना है, मुझे बता देना है कि हाँ सर मैंने आपका कोड लगाया है, आप लोग मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप के ऐड हो जाओगे, राइट। चलिए हाँ जी, सारांश बैच चल रहा है बेटा धुआंधार तरीके से, सारांश सारांश बैच भी चल रहा है। इसमें भी बेटा आप लोगों को स्पार्टन कोड लगा के एनरोल हो जाना है। रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, किसी पे डिपेंडेंसी नहीं है और आप एक क्लोज एनवायरनमेंट में बहुत सारी क्वेश्चन प्रैक्टिस, बहुत सारे डाउट सेशंस के साथ पढ़ सकते हो। केमिस्ट्री का जिम्मा बेटा मैंने आप लोगों का उठा लिया है, स्पार्टन कोड लगाइएगा, आप लोग मेरे मेंटोरशिप में भी ऐड हो जाइएगा, राइट। ऐसे ही बेटा एक और नया बैच आया है जिसका नाम है महासंग्राम बैच, वहां पे भी बेटा आप लोग स्पार्टन कोड लगा के एनरोल हो सकते हो। अनअकैडमी सेंटर्स खुल रहे हैं, सीकर में खुला है लेटेस्ट सेंटर है ना, जो कि जयपुर से भी बहुत ही पास है। तो लॉन्च ऑफर भी यहाँ पे चल रहे हैं इलेवेंथ के बैचेस में, ट्वेल्थ के as well as dropper batches में। इसको जरूर विजिट करिएगा अगर आप सीकर या फिर आसपास रहते हैं तो, राइट। चलिए आ जाओ, देखो बेटा जनकपुरी में खुल चुका है, चंडीगढ़ में खुल चुका है, सीकर में भी खुल चुका है। तो एक एक करके सारी सिटीज में अनअकैडमी सेंटर जाने वाला है जिसमें आप टॉप एजुकेटर्स से पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जोश दिखाओ बेटा, आ जाओ, जोश दिखाओ बेटा। जोश कहाँ है, जोश कहाँ है बेटा? अरे जोश है या नहीं है? ओ या ओ दीदी जोश है, जोश है। Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. आ जाओ, आ जाओ फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए बेटा। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ठीक है। स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। अरे बस यार आ जाओ। solid state के बारे में पढ़ने वाले। देखिए यार थोड़ा सा अगर मैं आप लोगों को पहले है ना, पहले थोड़ी सी मैं आपको कहानी सुनाता हूँ, है ना, थोड़ी सी पहले मैं यार आप लोगों को कहानी सुनाता हूँ। देखिए कहानी सुनिए आप पहले थोड़ी सी, अगर आप कहानी सुनोगे तो देखो केमिस्ट्री की हम बात करें तो हम लोग बेटा पूरा जो आपका neet का सिलेबस है उसमें हम तीनों फेजेस पढ़ते हैं, solid state भी पढ़ते हैं, लिक्विड स्टेट भी पढ़ते हैं और हम लोग गैसियस स्टेट भी पढ़ते हैं। कहाँ कहाँ पे पढ़ते हैं सर, कहाँ कहाँ पे पढ़ते हैं? जो मैटर होती है उसकी मेनली तीन स्टेट होती है ना बेटा, जो मैटर होता है उसकी मेनली तीन स्टेट होती है। कौन कौन सी बेटा? solid state होती है, सही बात है सर। और कौन सी होती है बेटा? और कौन सी होती है बेटा? लिक्विड स्टेट होती है, लिक्विड स्टेट होती है। और कौन सी होती है? गैसियस स्टेट भी होती है। और कौन सी होती है? गैसियस स्टेट भी होती है, गैसियस स्टेट भी होती है। सही बात है सर, सही बात है। हम हमारे सिलेबस में तीनों चीजें पढ़ते हैं। अच्छा अब अब ज्यादा ज्ञानी नहीं बनना कि सर प्लाज्मा भी होता है, बोर्स आइंस्टाइन कंडेंसेट भी होता है ना, वो सारी चीजें हमारे सिलेबस में नहीं है। जो हमारे सिलेबस में है हम लोगों को वही चीज पढ़नी है। solid state है, लिक्विड स्टेट है, गैसियस स्टेट है, ठीक है। solid state आप लोगों को किसमें पढ़ते हो? जो अभी हम लोग आज चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं which is solid state. ये आपका चैप्टर का आता है, चैप्टर का नाम ही बेटा solid state है। इसमें हम लोग सॉलिड्स के बारे में पढ़ते हैं, सारी चीजें पढ़ते हैं, कितने तरीके के सॉलिड्स होते हैं, आप लोगों के सॉलिड बनते कैसे हैं, पैकिंग एफिशिएंसी क्या होती है, डेंसिटी क्या होती है, सारी चीजें हम लोग पढ़ते हैं, बिल्कुल सही है। लिक्विड स्टेट बेटा हम लोग कहाँ पढ़ते हैं? लिक्विड स्टेट बेटा आप लोग पढ़ते हो बारहवीं कक्षा का एक चैप्टर है, ट्वेल्थ का एक चैप्टर है सॉल्यूशंस, नाम सुने होंगे आप लोग, है ना, आप लोग बेटा होशियार हो इतने, नाम सुने होंगे, नाम सुने होंगे। तो सॉल्यूशन चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ते हैं बेटा? लिक्विड स्टेट पढ़ते हैं। सॉल्यूशन चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ते हैं बेटा? लिक्विड स्टेट पढ़ते हैं, बिल्कुल सही है। और गैसियस स्टेट हम लोग कहां पढ़ते हैं? इलेवेंथ का आपका चैप्टर होता है, इलेवेंथ का चैप्टर होता है बेटा states of matter, states of matter है ना बेटा। केमिकल बॉन्डिंग के बाद अगर आप एनसीईआरटी आपने खोली होगी तो केमिकल बॉन्डिंग के बाद आता है आपका स्टेट्स ऑफ मैटर। तो स्टेट्स ऑफ मैटर बेटा आप लोगों का गैसियस स्टेट होता है। प्लीज स्पैम करना बंद कर दीजिए, स्पेशल क्लासेस आप लोगों की छह बजे ही लगेगी, पढ़ने पे ध्यान लगाइए। और स्पेशल क्लासेस में मेरे को सभी बच्चा लाइव चाहिए क्योंकि वहां पे टाइम बेस्ड हम लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। मैंने सारी के सारी पॉसिबिलिटीज देख ली हैं, है ना, किसी ना किसी के साथ तो बेटा क्लैश होगा ही होगा। प्लीज स्पैम करना बंद कर दो, इग्नोर करेंगे भयंकर तरीके से तुम्हें इग्नोर करेंगे हम यहाँ पे, है ना। solid state भी नहीं पढ़ पाओगे और भी कुछ भी नहीं कर पाओगे, ठीक है, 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 है ना। अब पढ़े, अब पढ़े, अब पढ़े, ठीक है। लाइव आ जाइएगा छह बजे आज आप लोगों की क्लास है। solid state आज उसमें हम लोग खत्म करेंगे, खूब सारी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। स्पैम करते रहोगे नहीं ये चीज समझ में आएगी, और स्पैमिंग में हम लोग आप, आपका उत्तर देंगे नहीं, आपको आंसर मिलेगा नहीं वहां पे, है ना। गुस्सा दिला दिया ना सुबह सुबह, गुस्सा करा दिया ना बेटा सुबह सुबह, हैं यार, यार तुम भी यार, आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ यहाँ पे। गैसियस स्टेट बेटा इलेवेंथ का चैप्टर होता है, स्टेट्स ऑफ मैटर होता है, ठीक है। चलो आ जाओ, है ना, देखेंगे टाइम का कुछ ना कुछ कर लेंगे। आप, आप, आप अभी आज छह बजे मिलना, अभी आज आप छह बजे मिलिएगा, अभी आप आज छह बजे मिलिएगा। चलिए आ जाओ। solid state, सॉलिड का बेटा क्या होता है? सॉलिड का बेटा क्या होता है? डेफिनेट मास होता है, बिल्कुल सही बात है। वॉल्यूम भी डेफिनेट होती है, शेप भी डेफिनेट होती है। ये हम लोगों ने बचपन में कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी है, उनका एक डेफिनेट मास होता है। जैसे ये सॉलिड है ना बेटा, पेन क्या है बेटा? पेन क्या है बेटा? सॉलिड है, है ना। पेन क्या है बेटा? सॉलिड है। तो इसका एक डेफिनेट मास है, एक डेफिनेट वॉल्यूम भी है। अगर मैं इसको हाथ पे ऑक्यूपाई कर, हाथ पे रखता हूं तो एक वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है ना, बिल्कुल सही है। और इसका एक पर्टिकुलर शेप भी है, इसका एक पर्टिकुलर शेप भी है, सही बात है। इंटर, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंसेस क्या होते हैं? इसमें छोटे होते हैं। जैसे आपके जो दो एटम्स हैं, सपोज करो ये एक एटम है, ये एक एटम है और ये एक एटम है, तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है? सबसे छोटा होता है। सॉलिड्स में जो होते हैं डिस्टेंसेस सबसे छोटे होते हैं, उससे ज्यादा लिक्विड में होते हैं, और गैसेस में तो भैया फैल फैल के जीते हैं वो लोग, है ना, वो लोग, उन लोगों को कोई टेंशन नहीं है, फैल फैल के जीते हैं। तो सॉलिड्स में बेटा इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस क्या रहता है? बहुत ही कम रहता है। अब देखो ये पास पास आ गए, जैसे इसका न्यूक्लियस ये रहा, इसका न्यूक्लियस ये रहा, इसका न्यूक्लियस ये रहा। अब अगर ये पास पास आ गए, अब अगर ये पास पास आ गए तो इनके बीच में फोर्सेस क्या होंगे सबसे ज्यादा? बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अगर ये पास पास आ गए तो इनकी फोर्सेस क्या रहेंगे सबसे ज्यादा, तो internuclear forces are very strong. I am strong, I am strong बेटा, है ना। स्विफ्ट बेटा डिजायर की डिक्की थी, उसको जोर से बंद करा, स्विफ्ट बन गई, है ना, ठीक है। तो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस क्या होते हैं, बहुत ही स्ट्रांग होते हैं। And particles have fixed position. Particle की क्या पोजीशन होती है बेटा, फिक्स होती है। उनकी पोजीशन क्या होती है बेटा, फिक्स होती है। लेकिन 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 जो सॉलिड के एटम्स होते हैं, सुनना ध्यान से, जो सॉलिड के एटम होते हैं वो हल्का हल्का अपनी पोजीशन पे वाइब्रेट जरूर करते हैं। ध्यान से सुनिएगा बेटा, ध्यान से सुनिएगा, है ना। सॉलिड के जो आपके एटम्स होते हैं हल्का हल्का अपनी पोजीशन पे वाइब्रेट जरूर करते हैं, उनकी फिक्स्ड पोजीशन होती है। ऐसा नहीं है कि बेटा सॉलिड का एटम ऐसे घूम के आ रहा है, चलो बेटा चलो बेटा यहाँ से यहाँ से घूम गया है, यहाँ पे बेटा लेफ्ट घूम के आते हैं, यहाँ पे राइट घूम के आते हैं, देख के आते हैं वो क्या कर रहा है, ऐसे नहीं करता है। लेकिन हल्का हल्का अपनी पोजीशन पे वाइब्रेट जरूर करता है, हल्का हल्का अपनी पोजीशन पे वाइब्रेट जरूर करता है, ठीक है। And they are almost incompressible and rigid. Almost लिखा है बेटा, ऑलमोस्ट लिखा है बेटा, है ना। अगर ये है बेटा, ये है पेन है, पेन है, आप इसको बहुत जोर से प्रेशर करोगे, आप और मेरी बस की बात नहीं है, सपोज करो कोई मशीन लगाई और मैंने बहुत जोर से इसे प्रेशर करा तो ये हल्का फुल्का तो कंप्रेस हो जाएगा, हल्का फुल्का कंप्रेस हो जाएगा। अगर आप बहुत ही ज्यादा प्रेशर लगा दोगे तो अल्टीमेटली ये क्या कर जाएगा, टूट जाएगा। अल्टीमेटली ये क्या कर जाएगा बेटा, टूट जाएगा। तो they are almost incompressible and rigid, बिल्कुल सही है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई, ठीक है सर। और बताओ, और सब बढ़िया यार। कितने तरीके के सॉलिड होते हैं, कितने तरीके के सॉलिड होते हैं? मेनली बेटा दो तरीके के सॉलिड होते हैं, मेनली बेटा दो तरीके के सॉलिड होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है और अमॉर्फस सॉलिड होता है। क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है और अमॉर्फस सॉलिड होता है। यहाँ पे देखिएगा अब डिफरेंसेस क्या हैं, डिफरेंसेस क्या हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड के। चलो मैं पहले आपको एग्जांपल बता देता हूँ। मैं पहले हम लोग क्या करते हैं, एग्जांपल लिख देते हैं। एग्जांपल इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट सवाल आएगा, डायरेक्ट सवाल आएगा, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल कौन कौन सा है, एग्जाम्पल कौन कौन सा है, जैसे के एन ओ थ्री, जैसे एन ए सी एल, जैसे नॉर्मल आपका कॉपर, नॉर्मल आपका कॉपर ले लो तो ये भी तो क्या है, सॉलिड है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। जैसे आपका एस आई ओ टू ले लो, लेकिन एस आई ओ टू की कौन सी फॉर्म, क्वार्ट्स वाली फॉर्म। बड़े ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। पहले ये मैं एग्जाम्पल लिख ला हमने, यहां पे भी आप एग्जाम्पल लिख लो, यहां पे भी एग्जाम्पल लिख लो। एमॉर्फस, एमॉर्फस के क्या एग्जाम्पल है, जैसे रबर, रबर एक इरेगुलर शेप होती है, इरेगुलर शेप होती है, तो यहाँ पे इसका ये एग्जाम्पल है, ठीक है। जैसे आपका प्लास्टिक हो गया, जैसे आपका प्लास्टिक हो गया, जैसे आपका ग्लास हो गया, जैसे आपका ग्लास हो गया, ठीक है, जैसे आपका क्वार्ट्ज ग्लास हो गया, जैसे वो देखा है, वो सुनो, चलो मैं आपको समझाता हूँ, पहले आप इनकी पहले आप इनके ये देखो, पहले आप इनके ये देखो, फिर मैं आपको समझाता हूँ। देखो इन भाई साहब की क्या होती है, रेगुलर शेप होती है। जो क्रिस्टलाइन होते हैं इनकी क्या होती है, रेगुलर शेप होती है। एमॉर्फस की इरेगुलर शेप होती है, एमॉर्फस की इरेगुलर शेप होती है। क्रिस्टलाइन की बोल रहा है have sharp melting point. Sharp का मतलब क्या है, फिक्स्ड है।
फिक्स्ड है। जैसे सपोज करो 400 केल्विन, एक एक रैंडम डेटा ले रहा हूं, एक रैंडम डेटा ले रहा हूं, जैसे सपोज करो 400 केल्विन, तो एक फिक्स्ड मेल्टिंग पॉइंट है। शार्प का मतलब फिक्स्ड मेल्टिंग पॉइंट है। यहां पे क्या होगी, रेंज होएगी। यहां पे क्या होगी, रेंज होएगी। जैसे सपोज करो रेंज आई है 450 केल्विन से 500 केल्विन, तो यहां पे क्या होगी बेटा, मेल्टिंग पॉइंट की रेंज होएगी। यहां पे क्या होगी, मेल्टिंग पॉइंट की बेटा रेंज होएगी। आई बात समझ में? लेकिन यहां पे क्या रहेंगी चीजें, फिक्स रहेंगी। बिल्कुल सही। एन आइसोट्रोपिक इन नेचर, ध्यान से सुनना बेटा, ये क्या है, N isotropic in nature. Sir इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, ध्यान से सुनेंगे, इसका मतलब होता है, जूम करके लिखेंगे, एन आइसोट्रोपिक का मतलब है दे हैव अ डिफरेंट, लिखेंगे यहां पे बेटा, different physical property in different direction, in different direction. मतलब, मतलब जैसे सपोज करो, जैसे सपोज करो आप यहां पे खड़े हुए हो, आप किसमें हो, सब इमेजिन करिए थोड़ा सा, ये चैप्टर बेटा इमेजिनेशन वाला है ना, ये चैप्टर बेटा इमेजिनेशन वाला है ना। सपोज करो आप लोग किसमें हो बेटा, क्रिस्टलाइन सॉलिड में खड़े हुए हो। आपने, आपने क्या करा, एक कोई सी भी फिजिकल प्रॉपर्टी ले लो, चलो सपोज करो डेंसिटी ले ली, सपोज करिए डेंसिटी ले ली, आप इस डायरेक्शन में गई तो डेंसिटी अलग आएगी, इस डायरेक्शन में जाओगे तो डेंसिटी अलग आएगी, इस डायरेक्शन में जाओ तो डेंसिटी अलग आएगी। ये क्या है, डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टी होगी इन डिफरेंट डायरेक्शन। ये क्या होता है, एन आइसोट्रोपिक होता है। लेकिन भाई साहब जो हैं कौन से, एमॉर्फस, ये आइसोट्रोपिक इन नेचर है। आइसोट्रोपिक का मतलब क्या, आइसोट्रोपिक का मतलब क्या, physical property same in all direction, physical property, physical property same in all direction, in all direction. अब ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहां पे जो एमॉर्फस है बेटा, इसमें बहुत ही रैंडम बिहेवियर है। एमॉर्फस में बेटा बहुत ही क्या होता है, रैंडम बिहेवियर होता है। सुनना ध्यान से, बहुत रैंडम बिहेवियर होता है। तो इतना ज्यादा रैंडम होता है कि अगर आप एमॉर्फस सॉलिड में खड़े हो, इस डायरेक्शन में जाओगे तो भी रैंडमनेस सेम है, इस डायरेक्शन में जाओगे तो भी रैंडमनेस सेम है, इस डायरेक्शन में जाओगे तो भी रैंडमनेस सेम है। मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी यहां पे भी सेम है, यहां पे भी सेम है, यहां पे भी सेम है। हर डायरेक्शन में फिजिकल प्रॉपर्टी क्या मिलेगी, सेम मिलेगी, सेम मिलेगी। आइए बात समझे, आइए बात समझे। फिजिकल प्रॉपर्टी सेम सेम, अच्छा सेम लिखना भूल गए क्या हम, सेम सेम बेटा, physical property same in all direction. ये क्या है बेटा, आइसोट्रोपिक इन नेचर। कौन सा, एमॉर्फस वाला। क्रिस्टलाइन वाला क्या है, एन आइसोट्रोपिक इन नेचर। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। यहां पे क्या होता है बेटा, लॉन्ग रेंज डिसऑर्डर होता है। <coughs> मतलब, मतलब एक लंबी रेंज तक ऑर्डर रहता है, लॉन्ग रेंज ऑर्डर रहता है, एक लंबी रेंज तक ऑर्डर रहता है, मतलब रैंडम नहीं है, है ना। इधर आप चाहो तो लिख लो, इधर आप चाहो तो लिख लो रैंडम रैंडम नहीं है, सही बात है ना। एक, एक लंबी रेंज तक आप ऑर्डर बना के बैठे हो, एक लंबी रेंज तक आप डिसिप्लिन बना के बैठे हो, तो ये रैंडम नहीं है। ये क्या है बेटा? शॉर्ट रेंज ऑर्डर, क्योंकि ये रैंडम है, क्योंकि ये भाई साहब क्या है? रैंडम है, क्योंकि ये भाई साहब क्या है? रैंडम है। सही है, सही है, सही है, सही है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। अच्छा, ये क्या है बेटा? असली सॉलिड्स हैं। ये क्या है बेटा? असली सॉलिड्स हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होते हैं बेटा? असली सॉलिड होते हैं। ये क्या है बेटा? सूडो सॉलिड्स या फिर सुपर कूल्ड लिक्विड्स। अच्छा मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, स्कूल तो गए हैं हम, बिल्कुल गए हैं सर, स्कूल तो बिल्कुल गए हैं, है ना। स्कूल में पीछे खिड़की है, अपने अपन क्लास में बैठे हैं और पीछे अपने क्या है? खिड़की है। स्कूल सपोज करो स्कूल में रेनोवेशन काफी टाइम से नहीं हुआ है, सपोज करिए स्कूल में, अ, रेनोवेशन काफी टाइम से नहीं हुआ है, तो जब आप जाते हो स्कूल में और खिड़की पे जाना, खिड़की पे जाना, तो जब आप खिड़की पे जाओगे तो आप देखोगे नीचे खिड़की के ग्लास प्लेन जो होता है ना बेटा, ग्लास प्लेन, देखिए ये खिड़की है बेटा, है ना, ये खिड़की है बेटा, है ना, है ना, यहाँ पे लोग बेटा खेल रहे हैं, है ना, इसके, इसके अंदर बेटा लोग खेल रहे होंगे ना, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा आप देखोगे तो कुछ ना कुछ ऐसे चीजें जमी हुई होंगी, देखो, देखते हो, देखते हो या नहीं देखते हो? पुरानी खिड़की में जाना, नई खिड़की पे मत जाना, पुरानी खिड़की पे जाना, नीचे क्या हो रहे थे बेटा, ऐसे कुछ कुछ चीजें जमी हुई रहती हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो खिड़की है बेटा ये ग्लास की बनी हुई है, ये ग्लास की बनी हुई है, और ग्लास क्या होता है बेटा? सुपर कूल्ड लिक्विड है। देखो, देखो ग्लास क्या होता है बेटा? सूडो सॉलिड या फिर सुपर कूल्ड लिक्विड। समय के साथ बेटा क्या होता है? ग्रेविटी, ग्रेविटी तो बेटा अपना काम करेगी ना, ग्रेविटी तो अपना काम करेगी, तो धीरे धीरे जो ऊपर के पार्टिकल्स हैं वो नीचे आते जाते हैं, नीचे आते जाते हैं, नीचे आते हैं और नीचे आके ऐसे सेटल हो जाते हैं, यहाँ पे सेटल हो जाते हैं, यहाँ पे सेटल हो जाते हैं, नीचे थिक हो जाता है, नीचे थिक हो जाता है। पुरानी विंडो पे दिखेगा, नई विंडो पे नहीं दिखेगा। नया ग्लास है वो नया ग्लास ऐसी हरकत नहीं करता है। समय के साथ क्या होता है, सुपर कूल्ड लिक्विड है ना, तो उसके लिक्विड की क्या होती है, टेंडेंसी होती है फ्लो करने की, धीरे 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 आके ऐसे नीचे सेटल हो जाता है, ऐसे सेटल हो जाता है। ब्राउन कलर वो तो बेटा कुछ लगा रखा होगा वहां पे, है ना, ब्राउन कलर का नहीं होता है। हाँ मतलब ग्लास जिस कलर का बैठेगा उसी का ही जाएगा ना यार, तुम्हारे ब्राउन कलर की है तो क्या करें, ठीक है। ये क्रिस्टलाइन हो गया और ये आपका एमॉर्फस हो गया, ठीक है, ठीक है। टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड, अब हमको तो बेटा क्रिस्टलाइन में ज्यादा इंटरेस्ट है, क्योंकि वही तो है बेटा असली सॉलिड, है ना, वही तो है बेटा असली सॉलिड, है ना, वही तो है बेटा असली सॉलिड। तो हम तो क्रिस्टलाइन में इंटरेस्टेड हैं। सबसे पहले कौन सा होता है सर, सबसे पहले कौन सा होता है सर, थोड़ी सी बेटा थिकनेस बढ़ा देंगे। सबसे पहला कौन सा होता है बेटा, मॉलिक्यूलर सॉलिड। सुनिएगा ध्यान से, सबसे पहले कौन सा होता है बेटा, मॉलिक्यूलर सॉलिड। बेटा मैं एक एक चीज लिख के पढ़ाऊंगा आपको, आप चाहो तो मेरे साथ साथ नोट्स भी बना सकते हैं, चाहो तो आप साथ साथ मेरे नोट्स भी बना सकते हैं, ठीक है, है मॉलिक्यूलर सॉलिड, मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है। अब सबसे पहली बात यहाँ पे है ना, यहाँ पे ये किससे बने हुए होते हैं, किससे बने हुए होते हैं, इसमें आपके जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं, इस पे जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं ये क्या होते हैं बेटा? मॉलिक्यूल्स होते हैं। क्योंकि बच्चों को बेटा इस चैप्टर में काफी दिक्कत आती है, है ना। हम लोग बेटा आराम आराम से हौले हौले पढ़ेंगे, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन से होते हैं बेटा? मॉलिक्यूल्स होते हैं। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन से होते हैं बेटा? मॉलिक्यूल्स होते हैं, बिल्कुल सही है सर। अब जो मॉलिक्यूलर सॉलिड होता है कितने तरीके का होता है? मॉलिक्यूलर सॉलिड बेटा आपका ब्रॉडली दो तरीके का हो सकता है। एक होता है बेटा नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड, एक होता है नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड, मतलब जिसमें पोलैरिटी नहीं है, जिसमें पोलैरिटी नहीं है, पोलैरिटी नहीं मतलब म्यू जीरो। डायपोल मोमेंट क्या होगा बेटा? जीरो। डायपोल मोमेंट बेटा क्या होगा? जीरो होगा। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। जैसे example, example H two, H two का सॉलिड बना दो, एच टू का सॉलिड बना दो, उसमें क्या हो गया? एच टू का सॉलिड बना दो। अब बच्चे सोच रहे हैं सर एच टू तो गैस होती है, हाँ पर उसको सॉलिड में कन्वर्ट कर लो ना, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है। यहाँ पे देखो एच और एच, तो दोनों के दोनों एटम क्या है, दोनों के दोनों एटम क्या है, सेम है, दोनों के दोनों एटम क्या है, सेम है। तो म्यू क्या हो गया बेटा? जीरो। म्यू क्या हो गया बेटा? जीरो। जैसे आपका C C L four, C C L four, यहाँ पे भी म्यू क्या रहता है बेटा? जीरो रहता है। म्यू क्या रहता है बेटा? जीरो रहता है। सही है, सही है। अब सवाल ये उठता है कि सर ये हाइड्रोजन है और ये हाइड्रोजन है, इन दोनों के बीच में कौन से फोर्सेस हैं? जैसे सपोज करो मैं ये लूं, सपोज करो मैं ये लूं, ये एच, ये एच, एक एच टू का मॉलिक्यूल, हाँ जी सर। ऐसे ही सपोज करो ये एच लिया, ये एच लिया, तो यहाँ पे इन, ये एक मॉलिक्यूल है, ये एक मॉलिक्यूल है, क्या इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ फोर्सेस होंगे? कुछ ना कुछ फोर्सेस होंगे, बिल्कुल होंगे। इस मॉलिक्यूल और इस मॉलिक्यूल के बीच में कुछ ना कुछ फोर्सेस होंगे, इनको हम क्या बोलते हैं? लंदन फोर्सेस। क्या बोलते हैं बेटा? लंदन फोर्सेस, ठीक है। या फिर और क्या बोला जाता है, और क्या बोला जाता है? इंड्यूस्ड डायपोल फोर्सेस। क्या बोला जाता है? Induced dipole forces, induced dipole forces भी बोला जाता है। ये भी नॉन पोलर, ये भी non polar, non polar non polar के बीच में क्या बोला जाएगा? लंदन फोर्सेस या फिर induced dipole forces, induced dipole forces, ठीक है। अब ये क्या होते हैं? बहुत कमजोर होते हैं। इंड्यूस्ड डायपोल फोर्सेस क्या होते हैं बेटा? बहुत ही कमजोर होते हैं। ये क्या होते हैं बेटा? बहुत ही कमजोर होते हैं, बहुत कमजोर हैं, बहुत कमजोर हैं। और अगर ये बहुत ही कमजोर हैं तो इनका जो मेल्टिंग पॉइंट है लो रहता है, रो, लो मेल्टिंग पॉइंट। यहां से सवाल आते हैं बेटा मेल्टिंग पॉइंट से, सवाल आते हैं बेटा मेल्टिंग पॉइंट से। मेल्टिंग पॉइंट क्या रहता है? बहुत ही कम रहता है। क्यों? कमजोर है। फोर्सेस कहां है बेटा? कमजोर। फोर्सेस कहां है बेटा? कमजोर, तो लो मेल्टिंग पॉइंट है। आई बात समझ में? आई बात समझ में? आई सर, आई। दूसरा क्या होता है सर? दूसरा हो जाएगा पोलर।
molecular solid, polar molecular solid. नाम से ही पता चल रहा है बॉन्ड क्या रहेंगे, पोलर रहेंगे, मतलब म्यू की value not equals to zero, mu की वैल्यू नॉट इक्वल्स टू जीरो। सही बात है, सही बात है, सही बात है, है ना। एग्जाम्पल जैसे एच सी एल ले लो। अब बच्चे बोलेंगे सर एच सी एल तो गैस होती है, एच सी एल तो गैस होती है, कंडेंस कर दे यार, क्या दिक्कत है। अरे हमारे पास ताकत है ना बेटा कंडेंसेशन की, टेम्परेचर कम करके प्रेशर बढ़ा के कंडेंस कर देंगे, कोई लोड नहीं है। तो यहाँ पे देखो क्या ले लिया, एच सी एल ले लिया, यहाँ पे देखो एच सी एल ले लिया। अब सुनिए ध्यान से, अब सुनिए ध्यान से, ये रहा एक एच सी एल, हाँ जी सर, ये रहा एक एच सी एल, हाँ जी सर। अब देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, क्या यहाँ पे डेल नेगेटिव होगा? हाँ, क्लोरीन इज हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो यहाँ पे डेल नेगेटिव, हाइड्रोजन पॉजिटिव रहता है तो यहाँ पे डेल पॉजिटिव, यहाँ पे डेल पॉजिटिव, यहाँ पे डेल नेगेटिव। अब देखिए, देखिए, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, क्या होगा? अट्रैक्शन होगा। क्या होगा बेटा? अट्रैक्शन होगा, अट्रैक्शन होगा, अट्रैक्शन होगा, सही है। तो ये फोर्सेस अब क्या कहलाते हैं, ये फोर्सेस अब क्या कहलाते हैं? पोलर फोर्सेस है, ये पोलर बॉन्ड है, ये, ये पोलर बॉन्ड है, ये भी पोलर बॉन्ड है। तो इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? डाइपोल डाइपोल फोर्सेस। इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? Dipole dipole forces, dipole dipole forces, dipole dipole forces. अब आप लोग पूछोगे कि सर ये स्ट्रांग रहता है, वीक रहता है, स्ट्रांग रहता है, वीक रहता है। ये भी बेटा वीक ही है, ये भी बेटा वीक ही है, ये भी बेटा वीक ही है। वीक है तो इनका भी लो मेल्टिंग पॉइंट ही होता है, इनका भी लो मेल्टिंग पॉइंट ही होता है। लेकिन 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 इससे तो स्ट्रांग है। यहां तो बेटा नॉन पोलर थी, यहां चीजें क्या थी बेटा? नॉन पोलर थी, कोई पोलैरिटी ही नहीं थी। लेकिन यहां पे एटलीस्ट पोलैरिटी तो है, एटलीस्ट पोलैरिटी तो है, तो इससे तो स्ट्रांग है, इससे तो स्ट्रांग है। आई बात समझ में? लो मेल्टिंग पॉइंट है इसका भी, लेकिन पहले वाले से तो ज्यादा होगा मेल्टिंग पॉइंट, पहले वाले से तो ज्यादा होगा मेल्टिंग पॉइंट। अभी मैं ऑर्डर लिखवा भी दूंगा, अभी मैं ऑर्डर आपका लिखवा भी दूंगा, ठीक है। तीसरे तरीके के कौन से होते हैं? तीसरे तरीके के कौन से होते हैं? जहां पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, hydrogen bonding molecular solid, hydrogen bonding molecular solid. Hydrogen bonding कब होती है बेटा? कौन होशियार है, कौन होशियार है, कौन होशियार है बेटा, कौन बताएगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग कब होती है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग तब होती है जब hydrogen is directly attach to phone, fluorine, oxygen और नाइट्रोजन। हेलो हेलो, हाइड्रोजन क्या कर रहा है बेटा? फोन कर रहा है। हाइड्रोजन क्या कर रहा है बेटा? हाइड्रोजन क्या कर रहा है बेटा? फोन कर रहा है, फोन कर रहा है। जैसे, जैसे बेटा एच एफ, देखो बिल्कुल सही है सर, जैसे देखो एच एफ, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे फ्लोरीन, यहाँ पे हाइड्रोजन, क्या हो जाएगी बेटा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्या हो जाएगी बेटा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये क्या है? हाइड्रोजन।
ये क्या है बेटा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये क्या है बेटा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब अगर आपसे पूछे इनका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है, इनका भी बेटा लो मेल्टिंग पॉइंट है, इनका भी बेटा लो मेल्टिंग पॉइंट है। लेकिन अगर हम सबसे ऑर्डर पूछें, ऑर्डर ऑफ मेल्टिंग पॉइंट अगर हम निकालें, सुनना ध्यान से, तीन सॉलिड पढ़े हैं अभी हमने, तीन सॉलिड पढ़े हैं अभी हमने, ऑर्डर ऑफ मेल्टिंग पॉइंट अगर हम निकालें, ऑर्डर ऑफ मेल्टिंग पॉइंट निकालेंगे तो बेटा नॉन पोलर वाला सबसे कमजोर है, क्योंकि वहां पे फोर्सेस सबसे कमजोर है। समझ पा रहे हो ना, पूरा खेल फोर्सेस का है, पूरा खेल फोर्सेस का है। नॉन पोलर वाले सबसे कमजोर, देन पोलर वाले, और सबसे स्ट्रॉन्ग इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग। आगे आगे बात समझे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग ठीक ठाक स्ट्रांग होती है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग भी नहीं होती, लेकिन ठीक ठाक स्ट्रांग होती है, ठीक ठाक स्ट्रांग होती है, ठीक ठाक स्ट्रांग होती है। तो नॉन पोलर मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम, then polar, then hydrogen bonding. Correct है या नहीं है? फटाफट से वीडियो को लाइक करके बता देंगे। हाँ जी सर समझ में आ गया, यहां तक कोई समस्या नहीं है, यहां तक कोई समस्या नहीं है, यहां तक कोई समस्या नहीं है। बताओ बताओ, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। तो हमने ये मॉलिक्यूलर सॉलिड्स की बात कर ली। और कौन से सॉलिड हैं सर? और कौन से सॉलिड हैं? आयनिक सॉलिड है। कौन से सॉलिड है बेटा? Ionic solids. Perfect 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 perfect. Sir चाय, चाय पीनी है या हम पिए? पीनी है या हम पिए? कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, हमारे लिए आप टेंशन मत करो, हम पी के आते हैं बेटा, पी के आते हैं, जाके भी पीते हैं। आयनिक सॉलिड्स, आयनिक सॉलिड्स, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होते हैं बेटा? यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होते हैं? नाम से ही पता चल रहा है, आयंस होते हैं। क्या होते हैं बेटा? आयंस। आयंस बोले तो cation and anion, cation and anion, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन होते हैं? आयंस। आयंस बोले तो cation and anion, cation and anion, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं फोर्सेस की बात करूं तो ऑब्वियसली बात है, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज है। कौन से फोर्सेस रहेंगे? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस रहेंगे। फिजिक्स में पढ़ते हो ना बेटा इलेक्ट्रोस्टैट्स, फिजिक्स में पढ़ते हो ना बेटा इलेक्ट्रोस्टैट्स, वही फोर्सेस होंगे। कौन से बेटा? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस रहेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस रहेंगे। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। कूलम्बिक फोर्सेस बोल दो, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, कूलम्बिक फोर्सेस बोल दो, कोई लोड नहीं है, कोई लोड नहीं है। और हमें इतना पता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस क्या रहते हैं? स्ट्रॉन्ग। क्या रहते हैं बेटा? Strong. I am strong, I am strong बेटा, ये बोल रहा है बेटा I am strong, I am strong, I am strong, ठीक है। अरे देखो सुबह सुबह कौन आया है, देखो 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 वो आ गया, देखो देखो वो आ गया, देखो देखो वो आ गया, है ना। नोटवा, नोटवा क्या है, ये इंपॉर्टेंट है ना। नोटवा, नोटवा डिजर्व सम रिस्पेक्ट, है ना। नोटवा है तो बेटा एकदम अरे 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 आ गया भाई, आ गया, आ गया, ठीक है ऐसा। हाँ, नोटवा क्या बोल रहा है? नोटवा बोल रहा है on increasing, on increasing temperature. आपने क्या करा बेटा, टेम्परेचर बढ़ाया, मतलब बेटा इन पे क्या लगाई, आग लगाई। आयनिक सॉलिड्स हैं, इन पे क्या लगाई बेटा, आग लगाई। तो जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाओगे कंडक्टेंस बढ़ता है। कंडक्टेंस क्या करता है, इंक्रीज करता है, मतलब कंडक्टिविटी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। कंडक्टिविटी क्या करेगी बेटा, इंक्रीज करेगी। अब ऐसा क्यों होगा, ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए होता है because, देखो ये उल्टा देयरफॉर क्या होता है, बिकॉज का साइन, उल्टा देयरफॉर दिख रहा है बेटा। इसको बेटा कुछ ऐसा जादू वादू का सिंबल मत समझ लेना, ये सर क्या कर रहे हैं, है ना, ये बेटा बिकॉज होता है, ठीक है, रीजनिंग के लिए लिखा जाता है, ये रीजनिंग के लिए लिखा जाता है, ठीक है। तो ऑन इंक्रीजिंग टेम्परेचर कंडक्टेंस क्या करती है, इंक्रीज करती है। क्यों? Because number of ions increases, ions increase कर जाते हैं। टेम्परेचर जैसे ही आप बढ़ाओगे तो बॉन्ड टूटने लगेंगे, जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो बॉन्ड टूटने लगेंगे, बॉन्ड टूटने लगेंगे तो आयंस ज्यादा बनेंगे, आयंस ज्यादा बनेंगे तो उनकी कंडक्टिविटी, कंडक्टेंस क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। और सही बात है, काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी, हाई काइनेटिक एनर्जी भी हो जाएगी। जिससे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एक्साइटेड हो जाएंगे ना बेटा, जैसे ही आपने टेम्परेचर बढ़ाया उनके में एनर्जी आ गई, और एनर्जी आ गई, भागो इधर उधर भागो, इधर उधर भागो, तो जैसे ही आयंस भागने लगेंगे कंडक्टेंस बढ़ जाएगा, कंडक्टेंस बढ़ जाएगा। सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, ठीक है। तो ये नोटवा है, ये इंपॉर्टेंट है, ये नोटवा है, ये इंपॉर्टेंट है। अब सर इसके एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल कोई से भी ले लो, आयनिक बॉन्ड होना चाहिए। अरे इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड क्या होता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड होता है बेटा आयनिक बॉन्ड। इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड कौन सा होता है बेटा? Ionic bond. तो आयनिक बॉन्ड का कोई सा भी एग्जाम्पल ले लो ना, आयनिक बॉन्ड का कोई सा भी एग्जाम्पल ले लो। यार आयनिक बॉन्ड तो NaCl, ठीक है सर, KNO3, ठीक है सर, ZnO, ठीक है सर, सही है ना, सही है। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात, इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात, ये मैंने आप लोगों को आ, मैंने आप लोगों को इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के फर्स्ट डीपीपी में भी पढ़ाई थी ये चीज। जो मेरे साथ प्रैक्टिस सेशन अटेंड कर रहे हैं शाम को छह बजे वाले, वो उनको ये बात पता होगी। मैंने उन लोगों को ये बताया था, अभी भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि अगर जैसे सपोज करो NaCl है, मैंने वही NaCl का एग्जाम्पल लिया था, जैसे सपोज करो solid state में है ना, NaCl कहाँ है बेटा, जैसे सपोज करो solid state में है, तो solid state में it does not conduct electricity, does not conduct electricity. ये चीज मैंने बताई थी आप लोगों को, मैं वापस बता देता हूं, और शाम को छह बजे आओगे तो और ज्यादा बता दूंगा, ठीक है। जैसे NaCl है वो solid state में है, अगर solid state में है तो it does not conduct electricity, electricity conduct नहीं करेगा। क्यों? Because of no free ions, free ions नहीं होते इसके पास, इसके पास फ्री आयंस नहीं होते, इसके पास फ्री आयंस नहीं होते। इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने के लिए फ्री आयंस होने की बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है। लेकिन उसी आप NaCl को, उसी आप NaCl को क्या करो, या तो मोल्टन स्टेट में ले लो या फिर आप क्या करो पानी में डाल दो, मतलब एक्वस स्टेट ले लो, एक्वस स्टेट ले लो। तो यहां पे क्या होता है, यहां पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। मोल्टन में, मोल्टन मतलब बहुत हाई टेम्परेचर्स पे ले जाओ, मोल्टन मतलब बहुत हाई टेम्परेचर्स पे ले जाओ, तो यहां पे कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, यहां पे कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी। क्यों, क्यों? Because of, because of free ions. ठीक है, ठीक है, सही है, सही है, सही है, सही है। ये चीज मैंने आप लोगों को बता रखी है, मैंने वापस से बता दी। आया ना पिघला हुआ, हाँ अच्छा बेटा बहुत तेज हो रहे हो। NaCl molten state या फिर एक्वस स्टेट में कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी, solid state में नहीं करेगा, solid state में नहीं करेगा। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। और देखो आयनिक सॉलिड समझ गए, आयनिक सॉलिड समझ गए, हाँ जी, आयनिक सॉलिड समझ गए, हाँ जी। तीसरा क्या होता है बेटा, metallic solid, metallic solid, metals है बेटा इसमें, मेटालिक सॉलिड नाम से ही पता चल रहा है। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कौन है बेटा, मेटल्स है। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स बेटा कौन है, मेटल्स हैं। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, जो मेटल्स होते हैं ना बेटा, वो मेटल्स होते हैं ना बेटा, वो दो चीजों से बने हुए होते हैं, है ना। मेटल्स को हम लोग बेटा इस तरीके से डिफाइन करते हैं, जैसे सपोज करो आपका Na है, सोडियम है, सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, सोडियम है, मेटल है, हाँ जी सर, हाँ जी सर। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा तो मैं लिखूंगा one S two, two S two, two P six और थ्री एस वन। सही बात है? क्या इतने उसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं? बोलो हाँ या ना। क्या इतने उसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं? बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन तो बाहर होते हैं, सेंटर में कौन होता है? न्यूक्लियस। सेंटर में कौन होता है बेटा? न्यूक्लियस। सेंटर में कौन होता है बेटा? न्यूक्लियस होता है। सही है सर। सेंटर में कौन होता है? न्यूक्लियस होता है। अब सुनिए ध्यान से, सुनिए ध्यान से, सुनिए ध्यान से, इस इनर इलेक्ट्रॉन्स और न्यूक्लियस को बड़े ध्यान से सुनना। देखो मैंने हाईलाइट कैसे करा है, बड़े ध्यान से सुनिए, बहुत शानदार तरीके से हाईलाइट करके आपको बता रहा हूं। ये क्या हो गए आपके इनर इलेक्ट्रॉन्स, देखो ये क्या हो गया आपके इनर इलेक्ट्रॉन्स, और ये क्या हो गया न्यूक्लियस। न्यूक्लियस और इनर इलेक्ट्रॉन को कंबाइन करके क्या बोला जाता है? कर्नल बोला जाता है, कर्नल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कर्नल बोला जाता है। किसको? न्यूक्लियस को और इनर इलेक्ट्रॉन्स को कंबाइन करके। और इस बाहर वाले को हम क्या बोलते हैं? बाहर वाले को हम क्या बोलते हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, या फिर आउटर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, आउटर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, आउटर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं।
आउटर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, आउटर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो मेटल्स में क्या होते हैं, कर्नल होता है और आउटर इलेक्ट्रॉन होता है, कर्नल होता है और आउटर इलेक्ट्रॉन होता है। तो मेटल्स में बेटा क्या होते हैं, मेटल्स में बेटा क्या होते हैं, कर्नल होता है प्लस आउटर इलेक्ट्रॉन होता है, आउटर इलेक्ट्रॉन होता है। और ये जो भाई साहब हैं, कौन, आउटर इलेक्ट्रॉन, इनको और हम क्या बोलते हैं, इनको हम सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी बोलते हैं। ऐसा क्यों सर? सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी बोलते हैं इनको, हम लोग सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी बोलते हैं। ऐसा क्यों सर, ऐसा क्यों? क्योंकि आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन क्या होता है, लूजली बाउंड। आया ना, आया ना? क्या ये outer most electron loosely bound होता है? क्या ये outer most electron loosely bound होता है? हाँ जी सर, लूजली बाउंड होता है तो क्या होता है, बड़ी इजीली एटम को छोड़ के चले जाता है। लूजली बाउंड है, ज्यादा फोर्स लग नहीं रहे, तो ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आते हैं और ऐसे सी जैसा बनाते हैं। बहुत सारे एटम्स है ना बेटा, ऐसे सी जैसा बनाते हैं, सी जैसा बनाते हैं, तो ऐसे सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आता है। क्या बोलते हैं हम लोग इसे? सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। लूजली बाउंड होते हैं, लूजली बाउंड होते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल आप कोई से भी ले लो यार, इसके एग्जाम्पल आप मेटालिक सॉलिड है ना, तो मेटल्स ले लो। कौन हो गया? सोडियम हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो जाएंगे, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बताओ, बोलो हाँ या ना, हाँ या ना। सही है या नहीं है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है। अब यहां देखो, जैसे आपके आयनिक सॉलिड था, सुनना ध्यान से, जैसे आपका आयनिक सॉलिड था, क्या यहां पे आयनिक फोर्सेस थे? हाँ, आयनिक फोर्सेस क्या होते हैं? स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग होते हैं तो इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, आयनिक सॉलिड का हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। ऐसे ही आपके मेटल्स हैं, ऐसे ही आपके क्या है बेटा, मेटेलिक, मेटेलिक, मेटेलिक सॉलिड है, इनका भी क्या रहता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट। इनका भी क्या रहता है बेटा, हाई मेल्टिंग पॉइंट रहता है। इनका भी क्या रहता है बेटा, हाई मेल्टिंग पॉइंट रहता है, ठीक है, ठीक है। अब, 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 अब सुनना ध्यान से, नोटवा, अरे सर आज तो मतलब बारिश हो जाएगी नोटवा की, हैं, मैं बारिश कर दूं नोटवा की, आपका 180 में से 180 आ जावे। नोटवा है ना, नोटवा है ना, हम किसके लिए पढ़ रहे हैं नोटवा? मेटालिक सॉलिड के लिए। मैं यहां पे लिख देता हूं for metallic solid, for metallic solid. Metallic solid के लिए क्या होता है, ये चीज आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो, ये चीज आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो। मेटालिक सॉलिड है, जैसे सपोज करो कॉपर की वायर है, जैसे सपोज करो कॉपर की वायर है, तो मेटालिक सॉलिड है ना वो, कॉपर क्या है बेटा, मेटालिक सॉलिड है, बिल्कुल सही है। तो यहां पे अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो कंडक्टेंस क्या करती है बेटा, बताओ जरा। अब देखें आप लोग बेटा, देखें बेटा आप लोग, बताओ।
अरे क्या सर कुछ भी, अब क्या करें बेटा, तुम लोगों को पढ़ाने के लिए कुछ भी करना पड़ता है, ये सारी हरकतें करनी पड़ती है ना। आ जाओ, टेम्परेचर अगर बढ़ाते हैं, मेटालिक सॉलिड की बात कर रहा हूं मैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं, मेटालिक सॉलिड की बात कर रहा हूं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो कंडक्टेंस क्या करता है, डिक्रीज करता है। क्यों, क्यों? बिकॉज, बिकॉज रेजिस्टेंस इंक्रीज करता है। ध्यान है फिजिक्स, ध्यान है फिजिक्स, रेजिस्टेंस बेटा बढ़ जाता है टेम्परेचर बढ़ाने पे, और रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो कंडक्टेंस कम हो जाएगा। लेकिन उधर ही बेटा फॉर, फॉर इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन या फिर फॉर इलेक्ट्रोलिटिक या फिर आयनिक सॉलिड्स, तो टेम्परेचर अगर आप बढ़ाते हो तो कंडक्टेंस बढ़ता है, जो हम लोग अभी पहले पढ़ के आए, कंडक्टेंस इंक्रीजेस। यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइटिक हटा के आयनिक सॉलिड ही लिख दो, चलो सही है, सही है, सही है, सही है। डिफरेंस ध्यान रहेगा, पूछेगा, डिफरेंस ध्यान रहेगा, पूछेगा, रीजन भी बता देना उसको, रीजन भी बता देना, कंडक्टेंस क्यों बढ़ता है, because number of ions increase. ठीक है, ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा, हाँ या ना, हाँ या ना, फटाफट बताओ, फटाफट बताओ। अरे वीडियो को लाइक कर दो यार, देखो जितने लाइव वॉचिंग है उतनी तो लाइक्स जाने चाहिए यार, उतने तो लाइक्स जाने चाहिए यार, क्या बोलते हो, क्या बोलते हो, क्या बोलती है पब्लिक। ठीक है, तो कौन सा नंबर था, मेटालिक सॉलिड भी कर लिया, मेटालिक सॉलिड भी हमने कर लिया। नेक्स्ट सॉलिड, नेक्स्ट सॉलिड बेटा, नेक्स्ट सॉलिड, नेक्स्ट सॉलिड का नाम है बेटा कोवलेंट या फिर नेटवर्क सॉलिड। अरे सर नेटवर्क सॉलिड नाम से ही पता चलने वाला है, नेटवर्क बनने वाला है, बहुत लंबा लंबा मॉलिक्यूल बनने वाला है, नेटवर्क बनेगा। क्या बनेगा बेटा, नेटवर्क बनेगा। कैसे सर, कैसे सर, कैसे सर, कैसे सर, जैसे एग्जाम्पल बताओगे तो और समझ में आएंगे ना, और एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट हैं, आपसे पूछेगा, बहुत जबरदस्त एग्जाम्पल्स पूछेगा आपसे ना। सिलिकॉन हो गया, या फिर हो गया आपका S I O two quartz form वाला, ये सब क्या है बेटा एग्जाम्पल है। जैसे ए एल एन, जैसे आपके ग्रेफाइट नेटवर्क सॉलिड होता है ना ग्रेफाइट, जैसे आपका डायमंड, अरे आपने यार देखो अगर पी ब्लॉक पड़ा होगा तो डायमंड और ग्रेफाइट की फोटो दे रखी है पी ब्लॉक में, तो वहां पे आपने ध्यान से देखा होगा तो ऐसे नेटवर्क एक एक करके कार्बन जोड़े जा रहे हैं, एक एक करके कार्बन जोड़े जा रहे हैं, क्या बनते जाता है, नेटवर्क बनते जाता है, नेटवर्क बनते जाता है। जैसे देखो और, और एग्जाम्पल आप देखोगे तो एस आई सी है ना, ये भी आप लोगों के क्या एग्जाम्पल्स है, एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट है। जैसे देखो यहाँ पे S I O two, S I O two network कैसे बनाएगा, नेटवर्क कैसे बनाएगा, ऐसे बनाता है। देखो एस आई, इधर ओ, इधर ओ, इधर ओ, इधर एस आई, इधर ओ, इधर एस आई, इधर ओ, इधर ओ, इधर ओ, इधर ओ, इधर एस आई, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो। अब ऐसे फैलते जाएगा, मैं पूरा नहीं बना रहा हूं, ऐसे फैलता जाएगा, ऐसे फैलता जाएगा, देखो ऐसे फैलता जाएगा ये।
ये यहाँ बढ़ता जाएगा और ये यहाँ बढ़ता जाएगा। नेटवर्क बन रहा है, नेटवर्क बन रहा है, नेटवर्क बन रहा है, नेटवर्क बन रहा है। अब ध्यान से यहाँ पे एक सवाल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक सेकंड रुको, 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 इसको बीच से हटाओ यार, ये गड़बड़ी हो गई, जोश जोश में गड़बड़ी हो गई बेटा, जोश जोश में गड़बड़ी हो गई, जोश जोश में गड़बड़ी हो गई, ठीक है। यहाँ पे इसको ऐसे ही कर लो यार, है ना, ऐसे कर लो, आप समझ गए ना, बाकी फील तो आ गई ना। इसको यहाँ दिखा दो, इसको यहाँ दिखा दो, है ना। बॉन्ड्स एक्सीड कर जाएंगे अपन, बॉन्ड्स एक्सीड कर जाएंगे। सुबह सुबह बेटा ठंड का टाइम है ना, कभी कभी एक्साइटेड हो जाते हैं, कभी कभी बेटा एक्साइटेड हो जाते हैं। मतलब यहाँ फैलेगा, ये यहाँ फैलेगा, ये यहाँ फैलेगा बेटा, ये यहाँ फैलेगा, ठीक है जी, ठीक है जी। क्या वो बना लिया था क्या कॉपी में? कुछ बच्चे सर पीट रहे हैं, अरे सर बना लिया था हमने कॉपी में, कोई बात नहीं, काट दो सर। काटा, किसी ने काटा, हमने काटा, है ना, किसी और ने काटा, हमने काटा, है ना। अब ये, अब ये सुनना, एक जबरदस्त बात, एक जबरदस्त बात, जबरदस्त बात, जो मेल्टिंग पॉइंट है वेरी वेरी हाई, जो मेल्टिंग पॉइंट है वो जबरदस्त होते हैं। मेल्टिंग पॉइंट क्या होते हैं बेटा? बहुत जबरदस्त होते हैं इनके। क्यों? Because of, because of network. इस नेटवर्क की वजह से इतने लार्ज मॉलिक्यूल्स बनते हैं, ये इतने लार्ज मॉलिक्यूल्स बनते हैं कि इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई जाता है, इनका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा हाई जाता है। मतलब ऐसा बोल सकते हो हाईएस्ट है, जितने भी अभी तक हम लोगों ने सॉलिड्स पढ़े हैं सबसे हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है? नेटवर्क सॉलिड्स का है। मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा किसका होता है बेटा? नेटवर्क सॉलिड्स का होता है। ये चाहो तो लिख लेते हैं बेटा नोटवा में, हम लोग नोटवा में हम लिख लेते हैं कि जो नेटवर्क सॉलिड्स है, जो network spelling network solid have highest melting point, have highest melting point. क्या रहता है बेटा? जबरदस्त मेल्टिंग पॉइंट रहता है। क्यों? क्योंकि बहुत लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स रहते हैं। क्यों बेटा? बहुत लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स रहते हैं। फटाफट से बेटा, फटाफट से वीडियो को लाइक करके बता देंगे सर मजा आ गया, सर मजा आ गया। तुम्हें आवाज आ रही है क्या बाहर की? तुम्हें आवाज आ रही है क्या बाहर की? मेरे को लग रहा है माइक ये इतना अच्छा तो होना चाहिए कि बाहर की आवाज ले नहीं आ रही है क्या बाहर की आवाज? क्वार्ट्ज बेटा फॉर्म होता है, एक फॉर्म होता है, फॉर्म होता है, आ रही है? हाँ? क्या करें यार।
<laughs> है ना, क्या करें, चेन ठीक कराने वाले हैं। चलिए आ जाओ। ठीक है, तो ये बेटा पूरे सॉलिड्स के बारे में पढ़ लिया। ये बेटा हमने एक तरीके से क्रिस्टलाइन जो सॉलिड्स हैं, क्रिस्टलाइन जो सॉलिड्स हैं उनके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया है, उनके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया है। ठीक है सर, ठीक है सर। अब आ जाओ यूनिट सेल के बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में पढ़ते हैं बेटा? यूनिट सेल के बारे में पढ़ते हैं। क्या होते हैं सर यूनिट सेल? क्या होता है सर यूनिट सेल, है ना? यूनिट सेल क्या होता है? यूनिट सेल होता है बेटा simplest unit, smallest unit. Unit cell क्या होता है बेटा? सबसे छोटा यूनिट या फिर सबसे simple unit which can repeat itself over again and again to form the crystal lattice. सुनिएगा ध्यान से, ध्यान से सुनिएगा ना, एकदम बेस बना रहे हैं आप लोगों का, बेस बना रहे हैं आप लोगों का। कोई सा भी जो मेटल एग्जिस्ट करता है वो एक लैटिस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, है ना, लैटिस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। और लैटिस का अगर मैं सबसे छोटा पार्ट उठा लूं तो उसको मैं क्या बोलता हूं? यूनिट सेल। उसको मैं क्या बोलता हूं? यूनिट सेल। जैसे आप लोग इसको solid state को इमेजिन कैसे पढ़ा कराते हैं, जैसे आप लोग जिस रूम में बैठे हो, क्या वो रूम आप लोगों को क्यूब के फॉर्म में दिख रहा है? जैसे ही आप बैठोगे, मतलब क्यूब हो सकता है या फिर अलग-अलग डायमेंशन भी हो सकती है, मतलब आपको बेसिकली ये दिख रहा होगा, सामने दीवार है, पीछे दीवार है, राइट में दीवार है, लेफ्ट में दीवार है, नीचे बेटा फ्लोर हो गया, ऊपर बेटा सीलिंग हो गया, सही है। तो ये जो आपका रूम है ये क्या है? यूनिट सेल है। ये क्या है? सबसे छोटी एंटिटी है, ऐसा समझो। ये क्या है बेटा? सबसे छोटी एंटिटी। अब ऐसा ही रूम एक बाजू में इमेजिन करो, इस दीवार के बाजू में इमेजिन करो एक ऐसा रूम है, तो क्रिस्टल लैटिस बनेगा। फिर ये दो रूम हो गए, इधर इमेजिन करो दो और हो गए, फिर उधर बढ़ते गए, ऐसे इधर इधर बढ़ते जाओ, ऐसे तो ऊपर ऊपर भी बढ़ते जाओ। तो ये जो रूम है ये क्या है आपका बेटा? छोटा आ, वो है, छोटा रूप है। इस, इस रूम को अगर मैं रिपीट करते जाऊं, कहां पे रिपीट करूं? सारी डायरेक्शन में, राइट में भी रिपीट करूं, लेफ्ट में भी रिपीट करूं, आगे भी रिपीट करूं, पीछे भी रिपीट करूं, नीचे भी रिपीट करूं, ऊपर भी रिपीट करूं। तो जैसे जैसे मैं रिपीट करता जाऊंगा तो आपका क्या होता जाएगा? क्रिस्टल लैटिस बनता जाएगा। लैटिस एक बड़ी फॉर्म है, उसकी छोटी फॉर्म क्या है? यूनिट सेल। उसकी छोटी फॉर्म क्या है बेटा? यूनिट सेल। सही है सर, ठीक है, ठीक है सर। अब कितने तरीके के होते हैं? दो तरीके के। कितने तरीके के होते हैं बेटा? दो तरीके के होते हैं, ठीक है। तो प्रिमिटिव वाला जो होता है वो होता है बेटा सिंपल क्यूबिक। नाम से ही पता चल रहा है सर प्रिमिटिव है। ये कौन है बेटा? सिंपल क्यूबिक, सिंपल क्यूबिक है, सिंपल क्यूबिक है। अभी देखेंगे ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे। नॉन प्रिमिटिव कौन से होते हैं बेटा? नॉन प्रिमिटिव दो होते हैं, एक होता है बेटा बॉडी सेंटर्ड, एक होता है बेटा बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? बीसीसी, और एक होता है बेटा फेस सेंटर्ड। इनको हम देखने वाले हैं डिटेल में। फेस सेंटर्ड क्यूबिक, जिसे हम क्या बोलते हैं बेटा? एफसीसी।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, देखेंगे एक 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 करके देखेंगे। आज क्रिस्टल लैटिस की बात करते हैं। क्रिस्टल लैटिस बनता कैसे है सर? क्रिस्टल लैटिस कैसे बनता है? सुनना ध्यान से, आप, आप एनालॉजी समझिए, है ना, आप एनालॉजी समझिए। सबसे पहले हम बात करते, मैंने बात किसकी करी? सिंपल यूनिट सेल की। किसकी बात करी? यूनिट सेल की। यूनिट सेल क्या है? सबसे छोटा। फिर हम किसकी बात कर रहे हैं? क्रिस्टल लैटिस की। क्रिस्टल लैटिस बेटा एक बड़ा बड़ा सिस्टम होता है, मतलब यूनिट सेल को अगर आप रिपीट करते जाओगे, यूनिट सेल को आप रिपीट करते जाओगे तो क्या बनेगा? क्रिस्टल लैटिस बनेगा। क्या बनेगा? Crystal lattice. अब सुनिए ध्यान से, सुनिए ध्यान से, यहाँ पे कितनी एक्सेस होती है हमारे पास? मतलब अगर मैं आपको पूछूं मेजरली आपकी कितनी एक्सेस होती है, मेजरली आपकी कितनी एक्सेस होती है? तीन एक्सेस होती है, X axis, Y axis, Z axis. क्या करो, अपने रूम का एक कोना देखो, अपने रूम का, जिस भी रूम में बैठे हो कोना देखो जरा, कोना देखो, देखो, अरे मेरी तरफ मत देखो यार, कोने को देखो। कोने को देखोगे तो वहां पे बेटा तीन, तीन लाइनें जा रही होंगी, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में। तो ये सपोज करो जैसे कोना है, ये सपोज करो जैसे कोना है, ये सपोज करो जैसे कोना है, तो ये कोना है तो बेटा इसमें तीन ऐसी एक्स, ऐसी, ऐसी लाइनें देख पा रहे हो, एक ऊपर की तरफ जा रही है, एक इधर की तरफ जा रही है, एक इधर की तरफ जा रही है। देखो कोना बना दिया बेटा आपके घर का, कोना बना दिया, देखो सही है, सही है। तो ये क्या है बेटा आपकी, सपोज करो एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, तीन एक्सेस हो गई। तीन क्या हो गई बेटा? एक्सेस हो गई। तीन क्या हो गई बेटा? एक्सेस हो गई। अब इन एक्सेस में हम लोग क्या करते हैं, तीन पैरामीटर्स को बनाते हैं। हम क्या करते हैं बेटा? पैरामीटर्स बनाते हैं। तो देखो पैरामीटर्स आपके डिस्टेंस के भी होंगे, एंगल के भी होंगे। किस किस का होगा बेटा? डिस्टेंस का भी पैरामीटर होगा, डिस्टेंस, डिस्टेंस का भी पैरामीटर होगा और एंगल का भी पैरामीटर होगा। तो डिस्टेंस कैसे कैसे मेजर करा जाएगा? ए, बी और सी में। डिस्टेंस कैसे मेजर करा जाएगा? एक कुछ वो ले लिए, वैल्यूज ले लिए, ए बी सी ले लिए। और एंगल किसमें मेजर करा जाएगा बेटा? अल्फा, बीटा और गामा में। अल्फा, बीटा और गामा में, अल्फा, बीटा और गामा में। तो यहाँ पे हम लोग लेते हैं, यहाँ पे हम लोग ए ले लिया, जैसे सपोज करो ये ए हो गया, जैसे सपोज करो ये ए हो गया, सुनिए ध्यान से, जैसे सपोज करो ये ए हो गया, ठीक है, ये लेंथ हमने क्या ले ली? ए ले ली। ये लेंथ हमने क्या ले ली? ए ले ली। जैसे सपोज करो ये लेंथ हमने क्या ले ली? बी ले ली। जैसे सपोज करो ये लेंथ हमने क्या ले ली? सी ले ली, सी ले ली। ऐसे ही क्या करते हैं बेटा? एंगल लिए जाते हैं। ऐसे ही क्या करते हैं बेटा? एंगल लिए जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने ये अल्फा ले लिया, ये एंगल है ना, देखो देखो ये एंगल है, ये एंगल है, ये एंगल है, ये हमने क्या ले लिया? अल्फा ले लिया, ठीक है। जैसे ये हमने क्या ले लिया? बीटा ले लिया, ये हमने क्या ले लिया? गामा ले लिया। तो तीन आपके, तीन आपके एंगल हैं और तीन आपके क्या हैं? डिस्टेंस है। तीन डिस्टेंस है और तीन एंगल है। थ्री डी स्ट्रक्चर बनाना है ना, थ्री डी स्ट्रक्चर बनाना है तो तीन एंगल की जरूरत पड़ेगी और तीन डिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी। देखो यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ। ओहो सर, बाप रे क्या आ गया ये सर, क्या आ गया ये सर। कितने तरीके के, कितने तरीके के क्रिस्टल सिस्टम होते हैं, सुनना ध्यान से, कितने तरीके के, कितने तरीके सर, ऑल आर इक्वल नहीं बेटा, neet एस्पिरेंट वही मैं अभी आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, ओपी नोट्स है ना, नोट्स तो यार शानदार बनते हैं ना, देखो क्या कलरफुल नोट्स बनते हैं, मजा आ जाता है यार, हाय हाय हाय, देखो कलर देखो, बाप रे बाप, शानदार, ओहो शानदार भाई शानदार, हाँ? ठीक है, आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। क्रिस्टल सिस्टम, क्रिस्टल सिस्टम, ठीक है। सबसे पहली बात ये, कितने तरीके के क्रिस्टल सिस्टम होते हैं? सात तरीके के क्रिस्टल सिस्टम होते हैं, सात तरीके के क्रिस्टल सिस्टम होते हैं। कौन कौन से? Cubic, rhombohedral, tetragonal, hexagonal, orthorhombic, monoclinic, triclinic. ये आपके सात तरीके के क्या है? क्रिस्टल सिस्टम है, क्रिस्टल सिस्टम है। सही है, सही है, सही है, ठीक है सर, ठीक है सर। अब देखो यहां पे मैंने डिस्टेंस और एंगल, मतलब ए बी सी और अल्फा गामा बीटा, इनके बीच में मैं रिलेशन बताने वाला हूं, इनके बीच में मैं रिलेशन बताने वाला हूं। सबसे पहले आप ये याद करिए, सबसे पहले आप ये, ये सीक्वेंस याद करो, cubic, rhombohedral, tetragonal, hexagonal, cubic, rhombohedral, tetragonal, hexagonal, ठीक है, ऑर्थोरोम्बिक, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक। अब यहां पे देखो एक्सियल डिस्टेंस क्या होता है, एक्सियल डिस्टेंस क्या होता है, देखिएगा। एक्सियल डिस्टेंस आप लोगों का कौन से कलर में लिखे हैं? पिंक में लिखते हैं, आ जाओ लाइट पिंक, आ जाओ। एक्सियल डिस्टेंस जो होता है क्यूबिक में तीनों बराबर होते हैं। जैसे बेटा neet एस्पिरेंट्स आप पूछ रहे थे ना क्या ये सब बराबर हैं, तो क्यूबिक में बराबर होते हैं। ऐसे ही रोम्बोहेड्रल में भी बराबर होते हैं, दो बराबर, देखो ये भी बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर। अब यहां से, यहां से बेटा सिमेट्री खराब होना स्टार्ट होती है। ये सिमेट्रिक है ना, तीनों बराबर, ये सिमेट्रिक है ना, तीनों बराबर। यहां से सिमेट्री खराब होना स्टार्ट होती है, A equals to B not equals to C, C बराबर नहीं है, C बराबर नहीं है। ऐसे ही A equals to B not equals to C, ये भी बराबर नहीं है, ये भी बराबर नहीं है। सिमेट्री खराब हुई, हाँ। और एंड के तीन में तो बेटा हद मच जाती है, एंड के तीन में तो बेटा हद मच जाती है, तीनों ही बराबर नहीं होते, बिल्कुल ही एसिमेट्रिक हो गया, बिल्कुल ही एसिमेट्रिक हो गया, तीनों ही बराबर नहीं होते, तीनों ही बराबर नहीं होते, तीनों ही बराबर नहीं होते। आया समझ में, आया समझ में, आया समझ में? मैं बेटा पीडीएफ दे दूंगा, आप लोग अभी भले टेबल मत बनाओ, अभी भले टेबल मत बनाओ, मैं पीडीएफ दे दूंगा। यहाँ पे देखो बराबर बराबर, लास्ट के सी बराबर नहीं है, लास्ट का सी बराबर नहीं है, और यहां तो बेटा हद मचा दी, तीनों ही बराबर नहीं है, तीनों ही बराबर नहीं है। याद हुआ, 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 सब बराबर, सब बराबर, एक बराबर नहीं है, एक बराबर नहीं है, और बिल्कुल बराबर नहीं, बिल्कुल बराबर नहीं, बिल्कुल बराबर नहीं, तीनों ही नॉट इक्वल, तीनों ही नॉट इक्वल। ठीक है सर, ठीक है सर। अब एंगल के बारे में बात करेंगे। एंगल बोले तो अल्फा बीटा गामा। एंगल क्या थे बेटा? अल्फा बीटा गामा थे, अल्फा, अल्फा बीटा गामा था। अब इसको किस कलर से लिखेंगे बेटा? रेड कलर से लिखते हैं ना, लाइट रेड से, लाइट रेड से, ठीक है, है ना। अल्फा बीटा गामा बराबर 90 डिग्री। क्यूबिक है ना बेटा, क्यूब में बेटा 90 डिग्री का एंगल होता है। क्यूब में क्या होता है बेटा? 90 डिग्री का एंगल होता है, ठीक है, ठीक है। यहां पे भी देखो ये तीनों बराबर तो होते हैं लेकिन 90 नहीं होते हैं। देखो ध्यान से, तीनों बराबर है, अल्फा बराबर है बीटा के, बीटा बराबर है गामा के, लेकिन 90 के बराबर नहीं है, लेकिन 90 के बराबर नहीं है। फिर वापस बराबर हो जाते हैं, फिर वापस बराबर हो जाते हैं 90 के, फिर वापस बराबर हो जाते हैं 90 के। आई बात समझ में? अल्फा बीटा गामा बराबर 90 के, फिर 90 के बराबर नहीं है, फिर बराबर है। ये यहां तक तीन, तीन ठीक है, तीन ठीक है या नहीं है? बिल्कुल सही है। अब हेक्सागोनल, हेक्सागोनल के तो हम लोग देखेंगे भी, हेक्सागोनल को तो हम लोग देखेंगे भी, ठीक है। हेक्सागोनल में क्या हो जाता है, अल्फा और बीटा तो 90 के होते हैं, गामा कितने का होता है 120 का, गामा कितने का होता है 120 का, गामा कितने का होता है बेटा 120 का। ये हेक्सागोनल तो मैं दिखाऊंगा, हेक्सागोनल तो हम लोग बिल्कुल थ्री डी में इमेजिन करने वाले, ठीक है। फिर आ जाओ, फिर आ जाओ यहाँ पे, फिर आ जाओ यहाँ पे ऑर्थोरोम्बिक में। ऑर्थोरोम्बिक में फिर ये 90 के बराबर हो जाते हैं, ऑर्थोरोम्बिक में फिर ये 90 के बराबर हो जाते हैं। मोनोक्लिनिक में अल्फा और गामा 90 हैं, लेकिन बीटा बेटा 90 के बराबर नहीं है, बीटा 90 के बराबर नहीं है। जूम कर लो, अल्फा गामा 90, बीटा 90 के बराबर नहीं है, बीटा 90 के बराबर नहीं है, ठीक है। और लास्ट वाले में तो बेटा हद मचेगी, लास्ट वाले में तो बेटा हद मचेगी, आपको पता है अल्फा भी बराबर नहीं है, बीटा भी बराबर नहीं है, गामा भी बराबर नहीं है, 90। इसके क्वेश्चन आते हैं सर, क्वेश्चन दिखाएंगे बेटा छह बजे वाली क्लास में क्वेश्चन दिखाएंगे, छह बजे वाली क्लास में क्वेश्चन दिखाएंगे, ठीक है। कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, मेरी बात सुनना, या तो आप सुनना ध्यान से, या तो आप इस टेबल को बना लो अपने हिसाब से, जब पीडीएफ मिलेगी आपको इस टेबल को बना लेना, चिपका दो अपने, अपने रूम में, है ना, जो भी कमरा होएगा ना बेटा उस पर चिपका दो, ठीक है। इस टेबल को अपने, अपने हिसाब से चिपका दो, ठीक है, ठीक है। और आते जाते बेटा है ना, दूध पी रहे हैं, चाय पी रहे हैं, देख लिया, अच्छा ऑर्थोरोम्बिक टाटा टाटा, चलो, अच्छा मोनोक्लिनिक ये देख लिया, बस हो गया काम। ऐसे देखते चलोगे ना, देखते चलोगे आपका काम हो जाएगा, ऐसे देखते चलोगे आपका काम हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो यूनिट सेल को हम क्या बोलते हैं बेटा, ब्रावियाज लेटिसेस। अब यहाँ पे देखो क्यूबिक के तीन होते हैं, सिंपल क्यूबिक भी, एफसीसी भी, बीसीसी भी।
सिंपल रोम्बोहेड्रल का सिंपल क्यूबिक रहता है, सिंपल क्यूबिक रहता है, एक ही रहता है। टेट्रागोनल में बेटा दो, एससी और बीसीसी, हेक्सागोनल में वन एससी। अब यहां देखो चार, सुनो ध्यान से, ऑर्थोरोम्बिक में सबसे ज्यादा है, सुनिएगा ध्यान से, ऑर्थोरोम्बिक में सबसे ज्यादा है, कितने हैं? चार हैं। सिंपल क्यूबिक, बीसीसी, एफसीसी और एक ईसी भी होता है, है ना, ईसी भी होता है, है ना। करेंगे करेंगे सारी चीज करेंगे, सारी चीज करेंगे। ऐसे यहाँ पे दो और यहाँ पे एक, तो कितने हैं बेटा ऐड करो, एक प्लस दो तीन, तीन प्लस चार सात, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, फोर्टीन आ रहे हैं, फोर्टीन आ रहे हैं, फोर्टीन आ रहे हैं। क्या फोर्टीन लैटिसेस दिख गए आपको? बोलो हाँ या ना यार। क्या फोर्टीन लैटिसेस दिख गए? फोर्टीन ब्रावियाज लैटिस। और इसमें सबसे ज्यादा किसके हैं? इसके सब, इसमें सबसे ज्यादा किसके हैं? इसमें सबसे ज्यादा किसके हैं? सबसे ज्यादा किसके हैं? ऑर्थोरोम्बिक। सबसे ज्यादा किसके हैं? ऑर्थोरोम्बिक के हैं। कितने हैं बेटा? चार। कितने हैं बेटा? चार। कितने हैं बेटा? चार। कितने हैं बेटा? चार। ठीक है, ठीक है, ये आपको ध्यान ही रखना है बेटा, ये आपको ध्यान ही रखना है। मैक्सिमम, अरे ये क्या हो गया यार, नोटवा पे कहां पे पहुंच गया ये? क्या है बेटा? Maximum, maximum Bravia's lattice, maximum Bravia's lattice, ठीक है। और सबसे ज्यादा अनसिमेट्रिकल कौन है बताना जरा? क्या आपको ट्राइक्लिनिक सबसे ज्यादा अनसिमेट्रिकल दिख रहा है? देखो ए बी सी भी अलग अलग हैं और 90 डिग्री के भी नहीं है, ये भी एंगल अलग अलग है। क्या ये आपको, ये आपको, ये आपको सबसे अनसिमेट्रिकल दिख रहा है? हाँ, तो ये क्या है? मोस्ट अनसिमेट्रिकल। बेटा कुछ कुछ चीजें क्या होती हैं ध्यान रखने वाली होती हैं, ठीक है, वो इनमें से ही ऐसा है, ये है, ठीक है, ध्यान ही रखनी पड़ेगी बेटा इनका ना, इनको ध्यान ही रखनी पड़ेगी। सही है, सही है, सही है, सही है, सही है। फटाफट से बेटा एक बार बता दो कि हाँ जी सर सही है, हाँ जी सर सही है। स्क्रीनशॉट लेना है सर, अरे हमारे साथ लो ना यार स्क्रीनशॉट, किसका लेते हैं? इसका लेते हैं, यहाँ पे कलर बढ़िया है, पहले इसका ले लो स्क्रीनशॉट। सही है, ये लो, अब इसका, इसका भी ले लो बेटा, इसका भी ले लो बेटा, इसका भी ले लो बेटा, सही है ना? है थोड़ी ना होता है बेटा। ये बाकी पीडीएफ भेजेंगे हम आपको, बाकी पीडीएफ भेजेंगे हम आपको, है ना, बाकी पीडीएफ भेज देंगे बेटा, तब नोट्स बना लेना, तब नोट्स बनाना। अब आ जाओ सिंपल क्यूबिक। अब देखो एक एक करके एक सारी चीजें पढ़ते हैं। Simple cubic, body centred, FCC, यहाँ पे पढ़ते हैं। सुनिएगा आप ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से। सिंपल क्यूबिक में क्या होता है, अब डायग्राम बनाने वाले हैं बेटा ना, छोड़ दो बेटा, दो पेजेस छोड़ दो ना इस टेबल के लिए, इस टेबल के लिए दो पेज छोड़ दो, बाकी आ जाओ सिंपल क्यूबिक में हम डायग्राम बनाए। आ जाओ डायग्राम बनाए बेटा। अब देखो आप लोग डायग्राम बनाते हुए देख रहे हो, आ जाओ आ जाओ डायग्राम बनाए। सिंपल क्यूबिक, क्यूब बनाएंगे, क्या बनाएंगे बेटा? क्यूब बनाएंगे। देखो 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 क्यूब बनाने वाले बेटा, क्यूब बनाने वाले, एक ये, ठीक है, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, ठीक है। अब देखो केमिस्ट्री में तो यही डायग्राम होते हैं बेटा, बायो में होते हैं खतरनाक खतरनाक डायग्राम, केमिस्ट्री में तो यही डायग्राम होते हैं, ठीक है। इसको इसके साथ जोड़ दो, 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 सही है ना? क्या बना है यार, हैं? आया मजा, आया मजा, बिल्कुल सही है। सिंपल क्यूबिक, सिंपल क्यूबिक में क्या होता है, जो आपके एटम्स होते हैं कहां होते हैं, कॉर्नर में प्रेजेंट होते हैं। देखो आठ कॉर्नर है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, देखो देखो देखो, सही है। सिंपल क्यूबिक कहां होता है बेटा, कॉर्नर में प्रेजेंट होता है। सिंपल क्यूबिक कहां होता है बेटा, कॉर्नर में प्रेजेंट होता है, ठीक है। एटम्स कहां होता है बेटा, कॉर्नर में होता है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखो, आठ एटम है आठ कॉर्नर में, सही बात है, आठ कॉर्नर होते हैं, आठ हो गए आठों एटम वहां लगे हुए हैं। शेयरिंग ऑफ कॉर्नर कितनी होती है, शेयरिंग ऑफ कॉर्नर होती है बेटा वन बाय एट। मतलब सर वन बाय एट का मतलब सर वन बाय एट का मतलब है, जैसे सपोज करो ये आप, आप, आप जिस रूम में बैठे हो उसका एक कोना देखोगे, अगर आप उसका एक कोना देखो, कोई सा भी एक कोना देख लो, जैसे आप उसका कोना देखोगे ना तो वो जो कोना है वो आठ रूम शेयर करते हैं। कितने रूम शेयर करते हैं बेटा, आठ रूम शेयर करते हैं। तो इसलिए ही एक रूम कितना शेयर कर रहा है, वन बाय एट। एक रूम कितना शेयर कर रहा है बेटा, वन बाय एट कर रहा है। कितने, एक, एक कॉर्नर को कितने रूम शेयर करते हैं, आठ। तो एक कितने पे आया, वन बाय एट पे। कितने पे आया, वन बाय एट पे। अब सुनो ध्यान से, जेड इफेक्टिव, जेड इफेक्टिव क्या होता है बेटा, जेड इफेक्टिव क्या होता है, जेड इफेक्टिव क्या होता है बेटा, जेड इफेक्टिव होता है number of atoms, basically number of atoms. कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं। तो जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे आप, देखो ध्यान से, जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे, आठ एटम है, हाँ जी। जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे, आठ एटम है, हाँ जी, इन टू, शेयरिंग कितनी है, वन बाय एट, शेयरिंग कितनी है, वन बाय एट। तो जेड इफेक्टिव कितना आता है, वन। जेड इफेक्टिव कितना आता है, वन। जेड इफेक्टिव कितना आता है, वन आता है। सिंपल क्यूबिक में जेड इफेक्टिव कितना आता है, वन आता है। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर होता है नियरेस्ट एटम। सुनिएगा ध्यान से, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, है ना, सुनो सुनो सुनो, कोई बात नहीं, बेस बन रहा है, आराम आराम से पढ़िए आप, आप लोड मत लो यार, है ना। दो सवाल आएंगे यहाँ से, हमको हंड्रेड परसेंट करेक्ट करने हैं उसे। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है बेटा, नियरेस्ट एटम्स।
कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है बेटा? नियरेस्ट एटम्स होते हैं, नियरेस्ट एटम्स होते हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखो, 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 यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, इस वाले एटम को पकड़ लो। अब छह कैसे है मैं वो समझाने वाला हूँ, वैसे तो आपको ध्यान ही रखना है, छह कैसे है मैं आपको समझाने वाला हूँ। अब इस वाले के नियरेस्ट कौन से हैं? क्या इस वाले का नियरेस्ट ये दिख रहा है? एक, मेरे साथ गिनो, एक, एक ये दिख रहा है, दो, एक ये दिख रहा है, तीन, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, तीन दिखे, अभी तक तीन दिखे। नियरेस्ट एटम कितने हैं? छह, तीन दिखे या नहीं दिखे? दिखे सर। अच्छा, इसके बाजू में भी एक क्यूब होगा, हाँ, वहां पे भी तो एक एटम होगा, हाँ जी सर, तो एक ये भी आ गया। इसके इधर भी तो एक क्यूब होगा, हाँ जी सर, एक इधर आ गया। इसके नीचे भी तो एक क्यूब होगा, हाँ जी सर, एक इधर आ गया। देखो छह दिख गए, देखो मैंने दिखा दिए हैं हाईलाइट करके, मैं दिखा दिया हाईलाइट करके, देख लो ध्यान से, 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 देख लो। मैं अब हिल नहीं सकता क्योंकि जैसे हिलूंगा ये डायग्राम हट जाएगा। वापस दिखा देता हूँ, वापस दिखा देता हूँ ना, हटा दिया मैंने। यहाँ देखिए ये रहा एक एटम, इसके बाजू में ये दिखा एक, इसके बाजू में एक ये दिखा, एक ही दिखा, तीन तो बड़े प्यार से दिख गए, तीन तो बड़े प्यार से दिख गए। तीन ऑन कहाँ होते हैं? इसके जो पास में होगा एटम, जो क्यूब होगा उसमें भी तो एक एटम होगा, हाँ जी, तो ये चौथा। इसके जो इधर होगा ये देखो पांचवा, और इसके जो नीचे होगा ये देखो छठा। अब दिख गए छह, आया ना। हम बेटा एक पोजीशन पे फिक्स हो गए हैं, जैसे हल्का फुल्का हिलेंगे आपको कुछ समझाने के लिए जाएगा। छह दिख गए नहीं दिख गए? देखो छह टिक लगे हुए हैं ना, तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया? छह आ गया। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया बेटा? छह आ गया। फटाफट से वीडियो को लाइक करके बता दोगे, मजा आ गया सर, मजा आ गया, मजा आ गया। थ्री डी में दिख गया, थ्री डी में दिख गया, दिख गया सर। हट जाऊं, हट जाऊं, ठीक है, हट गया, ठीक है। अब यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, relation between A and R, relation between A and R. Sir A क्या है, रिलेशन क्या है ए और आर में? ए क्या है बेटा? क्यूब की लेंथ, क्यूब की लेंथ। ए क्या है बेटा? क्यूब की लेंथ। आर क्या है बेटा? Radius of atom. अब सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, इन दोनों को ले लो, इन दोनों को ले लो, इन दोनों को ले लो। यहाँ पे देखो, इसको ले लो और इसको ले लो। अब सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से। मैंने यहाँ पे जो एटम बनाया है, एक यहां बनाया, एक यहां बनाया। क्या मैंने इन दोनों एटम के बीच में गैप रखा है? देखो यहां बनाया और यहां बनाया। मैंने गैप क्यों रखा है? मैंने गैप इसलिए रखा है ताकि ये क्लियरली दिख सके आपको चीजें। लेकिन इन दोनों के बीच में कोई भी गैप नहीं होता। ये जो आपको गैप दिख रहा है ना, ये गैप नहीं होता है इनमें, ये गैप नहीं होता है। मतलब ये वाला एटम और ये वाला एटम एक दूसरे से टच कर रहे होते हैं। कैसे कर रहे होते हैं? टच कर रहे होते हैं। मतलब कैसे सर, कैसे टच कर रहे होते हैं? ऐसे होता है। ये देखो मैं आपको यहाँ पे बना के दिखाऊं, ऐसे होता है। एक ये और एक ये। अब देखो डायग्राम बनाने के लिए मुझे जो मुझे जो क्यूब बनाना पड़ा, वहां पे मेरे को इनको डिस्टेंस में रखना पड़ा, वहां पे मेरे को देखो इनको दूर रखना पड़ा, लेकिन इन ये दूर होते नहीं है, आपस में क्या कर रहे होते हैं, टच कर रहे होते हैं। आपस में क्या कर रहे होते हैं बेटा, टच कर रहे होते हैं। अब यहां देखो, देखो ये जो लेंथ होती है ये होती है बेटा ए, ये जो लेंथ होती है कितनी होती है बेटा ए, ये इसका न्यूक्लियस, ये इसका न्यूक्लियस, लेंथ कितनी होती है ए। अब मुझे बताओ क्या यहां पे ये आर है? हाँ सर। क्या यहां पे भी ये आर है? हाँ जी सर। तो ये आर और आर ए के बराबर दिख रहा है, हाँ या ना? देखो कहाँ गया, देखो ये आर और ये आर ए के बराबर दिख रहे हैं, हाँ। तो क्या रिलेशन आपको ये दिख गया, रिलेशन आपको ये दिख गया, two R equals to A, two R equals to A. बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, सही है। तो ये सिंपल क्यूब है। देखो इमेजिन थोड़ी बहुत चीजें करनी पड़ती है। देखो दो तरीके हैं इस चैप्टर को पढ़ने के, दो तरीके हैं इस चैप्टर को पढ़ने के। या तो आप लोग बढ़िया तरीके से इमेजिन करते हुए चलो, है ना, जो कि बहुत अच्छा तरीका है, बहुत अच्छा तरीका है, कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है। दूसरा तरीका होता है कि सर यार इमेजिन मुझसे नहीं करा जा रहा है, मुझसे इमेजिन नहीं करा जा रहा है, मुझसे इमेजिन नहीं करा जा रहा है, कोई टेंशन की बात नहीं, इसे ध्यान रख लो कि कॉर्नर की शेयरिंग वन बाई एट होती है, जेड इफेक्टिव वन होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर छह होता है। आपको इमेजिन आप करो या नहीं करो, अल्टीमेटली आपको ये चीजें ध्यान तो रखनी है। मेरी बात सुनना ध्यान से, एफिशिएंसी पढ़ेंगे बेटा आयुषी जी, इतनी जल्दी कहाँ है ये, जल्दी कहीं जाना है, है? अल्टीमेटली आपको ये चीजें याद रखनी है, अल्टीमेटली आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। तो आप डायरेक्टली भी ध्यान रख सकते हो और मैं आपको इमेजिन भी करवा रहा हूं। जैसे देखो कोऑर्डिनेशन नंबर 6, मैंने कोऑर्डिनेशन नंबर आपको 6 दिखा दिया, बिल्कुल दिखा दिया। अब दिखा दिया ना, दिखा दिया सर, दिखा दिया, मजा आ गया। अरे दिखा देने के बाद भी तो ये याद रखना है कि 6 है, बताओ आप। <laughs> दिखा देने के बाद भी तो ये ध्यान रखना है कि 6 है, सही है ना। तो दोनों चीजें हैं, दोनों चीजें मैं आपको यार टीचर तो देखो आपको दोनों तरीके से पढ़ाएगा, टीचर तो बेटा आपको दोनों तरीके से पढ़ाएगा, टीचर तो बेटा आपको समझाएगा ना सारी चीजें, टीचर तो समझाएगा, फिर अल्टीमेटली आपको चीजें ध्यान भी रखनी है। अब यहाँ पे देखो टेक्नोलॉजी का फायदा उठाने वाला है देवनानी, टेक्नोलॉजी का फायदा उठाने वाला है यहाँ पे देखो, है ना, टेक्नोलॉजी का बेटा फायदा उठा लिया। देखो थोड़ा सा इसको छोटा कर देंगे, सही। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए बॉडी सेंटर्ड, बॉडी सेंटर्ड पढ़ रहे हैं हम, बॉडी सेंटर्ड पढ़ रहे हैं बीसीसी, बॉडी सेंटर्ड पढ़ रहे हैं बेटा बीसीसी। अब यहां पे एटम कहां कहां है, यहां पे देखो बेटा, यहां पे देखो एटम कहां कहां है। अब आपके पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है, आपके पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है। देखो कहां कहां है, 8 एटम्स इन 8 कॉर्नर। देखो पहले तो बेटा 8 एटम कहां है, 8 कॉर्नर पे। देखो मैंने बना दी, यहाँ पे देखो येलो से बनाया ना, कॉर्नर पे, कॉर्नर पे, कॉर्नर पे, कॉर्नर पे, बिल्कुल सही है। साथ साथ में एक एटम इसके बॉडी सेंटर पे भी है, साथ साथ में इसके एक एटम कहाँ है बेटा, बॉडी सेंटर पे। देखो बॉडी सेंटर पे बनाते हैं, आ जाओ यहाँ, आ जाओ यहाँ, आ जाओ, बॉडी सेंटर पे बनाते हैं। कौन से कलर से बनाए, कौन से कलर से बनाए? रेड कलर से बनाते हैं। यहाँ पे देखो, ये रहा, ये रहा बॉडी सेंटर, ये रहा बॉडी सेंटर, ये रहा, देखो ये रहा बॉडी सेंटर, बॉडी का सेंटर है। तो यहाँ पे बेटा देखो कॉर्नर पे तो है ही, कॉर्नर पे तो है ही, और यहाँ पे एक बॉडी सेंटर में भी है, एक बॉडी सेंटर में है, तभी तो नाम बेटा बॉडी सेंटर्ड है, तभी तो बेटा नाम क्या है, बॉडी सेंटर्ड है, ठीक है। अब आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ। शेयरिंग ऑफ कॉर्नर्स, कॉर्नर की शेयरिंग कितनी थी? वन बाय एट। अरे पढ़ के आए ना अभी पीछे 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 पढ़ के आए ना बेटा, कितनी थी? One by eight, one by eight. हाँ जी sir. Sharing of body centre, अब मेरे शेर ये बता, मेरे शेर ये बता, ये बॉडी सेंटर है, मतलब आप ऐसा इमेजिन करो ये क्यूब है, इसके सेंटर में एक एटम है, इधर आओ, इधर आओ, ये क्यूब है, रूम मेरा क्यूब है, इसके सेंटर में एक एटम है, तो क्या ये आपको एटम पूरा का पूरा रूम के अंदर दिख रहा है? ये एटम, ये, ये क्यूब है, ये जो एटम है पूरा का पूरा रूम के अंदर है, हाँ, तो इसका कंट्रीब्यूशन क्या होगा? वन होगा। बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है? वन। बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है? वन। अब जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे? जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे? एट एटम्स इन एट कॉर्नर, देखो तो आठ एटम है, कॉर्नर की sharing one by eight plus body centre कितना होता है? एक। बॉडी सेंटर कितना होता है? एक, उसका कंट्रीब्यूशन कितना? वन। बॉडी सेंटर एक, उसका कंट्रीब्यूशन कितना, उसकी शेयरिंग कितना? वन। तो यहाँ पे बीसीसी में कितना आ रहा है बेटा? टू आ रहा है। बीसीसी में कितना आ रहा है बेटा? टू आ रहा है। बीसीसी में कितना आ रहा है? टू आ रहा है, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है? कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर है आठ। कोऑर्डिनेशन नंबर है आठ। सर बताना जरा आठ कैसे, बताना जरा आठ कैसे। यहाँ देखो, इस भाई साहब को देखो, इस भाई साहब को देखो, इस भाई साहब को देखो, तो ये जो ये भाई साहब है ना, ये इससे भी टच कर रहे हैं, इससे भी टच कर रहे हैं, इससे भी, इससे भी, इससे भी, इससे भी, इससे भी, इससे भी, आठों से टच कर रहे हैं। ये जो बॉडी सेंटर होता है ना बेटा, सारे कॉर्नर से टच करता है, सारे कॉर्नर से टच करता है, कॉर्नर एटम से, इससे भी कर रहा है, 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 ऐसे बेटा इससे भी कर रहा है, इससे भी कर रहा है, इससे भी कर रहा है, इससे भी कर रहा है। तो कितनों से कर रहा है? आठ से कर रहा है, आठ से कर रहा है। तभी क्या है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर आठ। तभी क्या है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर आठ। तभी क्या है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर आठ। अब रिलेशन क्या है ए और आर में? अब रिलेशन क्या है ए और आर में? अब क्या रिलेशन है? यहाँ पे देखिए, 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 यहाँ पे देखिए। शेयरिंग ऑफ एटम वन क्यों है बेटा? बॉडी सेंटर कहाँ है? बॉडी के सेंटर में, रूम के सेंटर में, तो और किसी के साथ शेयर थोड़ी ना कर रहा है, तो पूरे क्यूब में है आपका एक बॉडी सेंटर, तो उसकी शेयरिंग क्या होगी? वन। अब सुनिए ध्यान से, यहाँ पे, यहाँ पे आपका ये कैसे आता है, ए और आर में रिलेशन कैसे आता है? ऐसे आता है, देखो ये वाला एटम पकड़ लो, ये वाला एटम पकड़ लो और ये वाला एटम पकड़ लो। ये क्या होती है आपकी बॉडी डायगोनल होती है। इसको थोड़ा सा यार ऊपर कर लेंगे, ये पकड़ लो, ये देखो, ये देखो, ये क्या होती है बेटा, ये क्या होती है बेटा, ये देखो, ये होती है आपकी बॉडी डायगोनल। ये क्या होती है बेटा? बॉडी डायगोनल। ये क्या होती है बेटा? बॉडी डायगोनल, एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक। ये क्या होती है? बॉडी डायगोनल। इसकी लेंथ कितनी होती है? ये बेटा बॉडी डायगोनल, इसकी लेंथ कितनी होती है बेटा? रूट थ्री ए। कितनी होती है बेटा? Root three A. Body diagonal कितनी की होती है बेटा? रूट थ्री ए। और यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, ये इसका आर आ रहा है, इसका टू आर आ रहा है और इसका आर आ रहा है। समझ पा रहे हो? यहाँ देखो, यहाँ देखो, इसका आर आया, इसका टू आर आया, बॉडी सेंटर का पूरा टू आर आया और इसका आर आएगा, तो कितना आता है? Four R equals to root three A. यहाँ पर रिलेशन क्या आता है? Four R equals to root three A. आया ना, आया ना? ये देखो दिखाने में मैंने अलग अलग दिखाया है, यहाँ पे देखो दिखाने में, यहाँ पे देखो गैप दिखाया मैंने, हाँ यहाँ पे गैप दिखाया है, हाँ, लेकिन मैंने क्या बोला, गैप नहीं है, ये टच कर रहे हैं एक दूसरे को, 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 ठीक है, ठीक है, ठीक है, टच कर रहे हैं बेटा, है ना, गैप है, गैप नहीं है। दिखाने में तो बेटा दिखाना पड़ेगा ना, वरना तो डायग्राम ऐसा गड़बड़ हो जाएगा, वरना तो डायग्राम की बेटा बैंड बज जाएगी, डायग्राम की बैंड बज जाएगी। अब यहाँ आ जाओ, अब यहाँ आ जाओ, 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 यहाँ। Face centred cubic cell, face centred cubic cell. अब देखो बेटा देवनानी क्या करेगा, अब देखो देवनानी क्या करेगा, वाह, हाँ, देखो बेटा करके दिखाओ, आप भी करके दिखाओ, ऐसा करके दिखाओ बेटा आपने। फेस सेंटर्ड, फेस पे बेटा क्या रहेगा, फेस पे क्या रहेगा बेटा, आपका एटम रहेगा। फेस पे क्या रहेगा बेटा, एटम रहेगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, हम्म, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, eight atoms in eight corners, सुनिएगा ध्यान से, eight atoms in eight corners और छह एटम है फेस सेंटर पे। बेटा कितनी फेसेस हैं आपकी रूम की, कितनी दीवारें हैं, दीवारें मतलब कितने सरफेसेस हैं, बताना जरा, बताना जरा, आपके रूम की कितनी कितनी सरफेसेस हैं। देखो एक सामने वाले, जिधर आप बैठे हो आप उधर इमेजिन करो, एक सामने की दीवार है, हाँ, एक पीछे की दीवार है, दो, एक राइट की दीवार है, तीन, एक लेफ्ट की दीवार है, चार, एक नीचे बेटा ग्राउंड है, पांच, एक ऊपर बेटा सीलिंग है, छह। तो छह फेसेस होते हैं, छह फेसेस होते हैं, वहां पे छह एटम है, वहां पे छह एटम है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, बनाए बेटा, लाल से बनाएंगे बेटा, लाल से बनाएंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, एक ये रहा, देखो, ठीक है, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा पीछे, एक ये रहा पीछे बेटा, है ना, और एक ये रहा आगे।
दिख गए? इसको थोड़ा सा चाहो तो यहां बना लो, इसको थोड़ा सा यहां बना लो, दिख गए? दिख गए? ये बेटा नीचे, ये बेटा ऊपर, ये राइट में, ये लेफ्ट में, ये आगे और ये पीछे। दिख गए? क्या मजा आ रहा है यार, क्या डायग्राम बन रहे हैं भाई, क्या डायग्राम बन रहे हैं भाई, हैं सही है। अरे यहां, यहां खड़े हो जाओ तुम, यहां खड़े हो जाओ तुम, यहां खड़े हो जाओ तुम। देखो यहां हो, देखो तुम्हारे आगे ये है, हाँ तुम्हारे पीछे ये है, तुम्हारे राइट में ये है, तुम्हारे लेफ्ट में ये है, तुम्हारे ऊपर ये है, तुम्हारे नीचे ये है। देखो अब दिख गया, अब दिख गया। यहां खड़े हो जाओ ना तुम, बीच में खड़े हो जाओ बॉडी सेंटर पे। बन रहा है ना जबरदस्त डायग्राम। देखो ना, एक तुम्हारे आगे दीवार, ये तुम्हारे पीछे दीवार, तुम्हारे राइट में दीवार, ये तुम्हारे लेफ्ट में दीवार, ये तुम्हारे ऊपर दीवार, ये तुम्हारे नीचे दीवार। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब दिख गया, अब दिख गया, अब दिख गया। अच्छा अब ये सुनो, अब ध्यान से, अब यहाँ पे ध्यान से सुनो, यहाँ पे ध्यान से सुनो, यहाँ पे ध्यान से सुनो। अब कंट्रीब्यूशन समझाऊं आपको, कंट्रीब्यूशन समझाऊं। देखो शेयरिंग ऑफ कॉर्नर तो हमें पता है, शेयरिंग ऑफ कॉर्नर तो हमें पता है one by eight, sharing of corner तो हमें पता है one by eight. Sharing of face centre कितनी होती है, फेस सेंटर कितनी होती है, यहां आ जाओ। फेस सेंटर कितनी होती है, यहां आ जाओ, यहां आ जाओ, यहां आ जाओ। इसको देखो जरा, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, है ना, इसको देखो। तो यहां पे एक दीवार, यहां पे, यहां पे ये देखो, ये दीवार थी, हाँ। क्या इसके बाजू में भी एक क्यूब होगा? क्या इसके बाजू में भी एक क्यूब होगा? हाँ। तो उसमें भी तो ये शेयरिंग होगी, उसमें भी तो इसकी शेयरिंग होगी। जैसे इमेजिन करो यहां पे आप बैठे हो, तो यहां पे एक आपका एटम है, तो इसके बाजू में भी तो एक रूम हो सकता है, इसके बाजू में भी तो एक यूनिट सेल हो सकता है, उसमें भी तो ये दीवार कॉमन होगी। अरे यार आप इमेजिन करो आपके दो रूम हैं, दो रूम हैं, तो दो रूम में एक दीवार कॉमन होती है ना, तो कंट्रीब्यूशन कितना आया? हाफ आया, मतलब एक यूनिट सेल में तो हाफ ही है। कंट्रीब्यूशन कितना आया? हाफ आया। अब देखो जेड इफेक्टिव कैसे निकालोगे, कितने कॉर्नर? आठ, कंट्रीब्यूशन वन बाय एट, कितने फेस सेंटर? छह, कंट्रीब्यूशन वन बाय टू, कितना आ गया? कितना आ गया? चार। कितना आ गया? चार। कितना आ गया? चार। जेड इफेक्टिव कितना आता है? एफसीसी का चार। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आता है बेटा? कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आता है? बारह आता है। ठीक है, इसको मैं बाद में समझाऊंगा, इसको बाद में समझेंगे अपन, है ना, इसको बाद में इमेजिन करेंगे, इसको बाद में इमेजिन करेंगे, इसको बाद में इमेजिन करेंगे। अच्छा, relation between A and R, relation between A and R. अब यहां देखिए, यहां देखिए, यहां देखिए, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, छत देखो बेटा, छत देखो, छत देखो, छत देखो, छत देखो, सुनो ध्यान से, ये देखो। अब ये वाला एटम देखो, एक, दो और तीन, ये एटम देखो हाईलाइट कर दिया मैंने, एक, दो, तीन, ये डिस्टेंस कितना है?
ये डिस्टेंस है रूट टू ए, ये डिस्टेंस कितना है बेटा, रूट टू ए, ठीक है। अच्छा अच्छा, अब यहां पे आपको ये दिख रहा है, इसका आर आएगा, इसका पूरा पूरा डायमीटर लेना पड़ेगा, मतलब टू आर लेना पड़ेगा, और इसका आर लेना पड़ेगा। तो क्या आपको ये दिख रहा है, क्या आपको ये दिख रहा है, रिलेशन दिख रहा है बेटा, four R equals to root two A. अब देखो यहां पे दिक्कत बच्चे को क्यों आती है, दिक्कत बच्चे को इसलिए आती है समझने में क्योंकि बच्चा बोलता है सर ये डिस्टेंस कहां गया, क्योंकि सर चलो इसका आर ले लिया हमने, ठीक है, इसका टू आर ले लिया, पूरा लेना था, और इसका आपने आर ले लिया, तो R two R R four R हो गया, और इसका डिस्टेंस रूट टू ए। बच्चा बोलता है ये कहां गया, ये कहां गया। तो बेटा मैं वही बात आपको समझाने चाह रहा हूं कि यहां पे आपका ये गैप होगा ही नहीं, डायग्राम में मुझे दिखाना पड़ रहा है, लेकिन ये एटम, ये एटम और ये एटम क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को टच कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा, ऐसे टच कर रहे हैं। जैसे जैसे मैं आपको बनाना चाहूं तो देखो ऐसे बनेगा, देखो ऐसे बनेगा, देखो ये रहा येलो, ठीक है, देखो मैं आपको बना देता हूं फिर आपको दिख जाएगा। ये रहा आपका रेड जो फेस सेंटर्ड पे है, और ये रहा आपका एक और येलो, थोड़ा सा छोटा कर दो, समझे, ऐसे है, ऐसे है। और ये डिस्टेंस कितना है बेटा, ये डिस्टेंस कितना है, यहां से लेके यहां तक, ये डिस्टेंस कितना है बेटा, ये डिस्टेंस कितना है बेटा, ये डिस्टेंस है रूट टू ए। कितना है बेटा, रूट टू ए। अब देखा, देखो, अब देखा, अब देखा, इसका आर ले लो, मैं और जूम करूं, अब देखो इसका आर ले लो, आर, इसका ले लो टू आर, और इसका ले लो आर। अब दिख गया four R equals to root two A आ गया, four R equals to root two आ गया। अब आया मजा, अब आया मजा, अब आया मजा, अब आया मजा, अब आया मजा। हम्म, सही है, सही है। अरे सर आज तो एकदम ऐसा क्लास लगाई है ना, है ना यार, ऐसी क्लास लगाई है ना सर, आज दिखी हैं सारी चीजें हैं। अब से अब तक तो सर केवल रट रहे थे, आज एकदम एकदम फील आ गया सर। फील आया या नहीं आया? फील आया। ये ये क्या है, टेक्नोलॉजी का भी कमाल है ना, ये तो ये आईपैड है, है ना, तो इतने शानदार शानदार यार सॉफ्टवेयर हैं, तो बढ़िया एकदम इमेजिन करा देते, बढ़िया एकदम इमेजिन करवा देते, है ना, बढ़िया इमेजिन करा देते हैं, ठीक है। पैकिंग फ्रैक्शन, पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है, पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है? देखो हम लोग बेटा बचपन से पढ़ते हुए आए हैं कि जो सॉलिड्स होते हैं उनमें जो स्पेसेस होती हैं, है ना, मतलब जो आपके एटम्स होते हैं वो पास पास होते हैं, जो एटम्स होते हैं वो क्या होते हैं बेटा, पास पास होते हैं, है ना। लेकिन कुछ ना कुछ गैप सॉलिड्स में भी रहता है, कुछ ना कुछ गैप बेटा सॉलिड में ही रहता है, उसको हम लोग बेटा पैकिंग फ्रैक्शन से पढ़ते हैं। उसको हम लोग कैसे पढ़ते हैं, पैकिंग फ्रैक्शन से। सुनिए ध्यान से, सुनिए ध्यान से, सुनिए। दो तरीके की चीजें हो सकती है। एक है सपोज करो टू डी, सुनना ध्यान से। एक है सपोज करो टू डी, टू डी में अगर आपको पैकिंग फ्रैक्शन बोलता है तो टू डी में हम लोग यूज करते हैं एरिया को। टू डी में हम लोग क्या यूज करते हैं? एरिया को। जैसे, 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 जैसे आपका पेपर है, वैसे तो ये भी, ये भी थ्री डी है, जैसे आपका पेपर है तो पेपर का मैं एरिया कैसे निकाल सकता हूं? Length into breadth, length into breadth, है ना, ऐसे करके मैं एरिया निकाल सकता हूं, एरिया निकाल सकता हूं। तो देखो आप लोग परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन कैसे निकालते हो, परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन कैसे निकालते हो, परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन कैसे निकालते हो? जेड इफेक्टिव, मतलब सिंपल क्यूबिक में वन, बीसीसी में टू, एफसीसी में चार, है ना। सबसे क्या लोगे बेटा? जेड इफेक्टिव लोगे, इनटू एरिया निकालो एक एटम का, एरिया निकालो एक एटम का, अपॉन टोटल एरिया निकालो, अपॉन एरिया निकालो किसका? यूनिट सेल का, इनटू हंड्रेड। बड़े ध्यान से सुनिएगा, अभी अभी फील आ जाएगा, अभी अभी फील आ जाएगा, ठीक है। टू डी में हम लोग क्या लेते हैं बेटा? एरिया लेते हैं। एरिया एटम का ले लिया, एरिया यूनिट सेल का ले लिया। लेकिन बेटा हमारी चीजें कहाँ चलती हैं? थ्री डी में चलती है। और थ्री डी में क्या आती है? वॉल्यूम आती है। जैसे बेटा आप लोग जिस रूम में बैठे हो, आप लोग जिस रूम में बैठे हो, क्या वो थ्री डी है? बिल्कुल है। हमारा जीवन बेटा थ्री डी में चलता है ना बेटा, हमारे, हमारा जीवन किसमें चलता है बेटा? थ्री डी में चलता है। इसमें अगर आपको पैकिंग फ्रैक्शन निकालना होता है तो कैसे निकालते हो? जेड इफेक्टिव इनटू, अब वॉल्यूम आती है, क्या आती है? वॉल्यूम आती है। Volume of, of atom upon volume of unit cell, volume of unit cell into hundred, into hundred. अब सर वॉल्यूम ऑफ एटम कैसे निकालूँगा मैं? एटम को मैं स्फेयर मानते हुए चलता हूं। एटम को मैं क्या मानते हुए चलता हूं बेटा? स्फेयर मानते हुए चलता हूं। वॉल्यूम ऑफ एटम कैसे निकालते हो? Four by three pi R cube. बचपन में पढ़ा है या नहीं पढ़ा है? बचपन में पढ़ा है या नहीं पढ़ा है? एटम को अब क्या मानते हुए चलते हैं बेटा? स्फेयर मानते हुए चलते हैं। क्या मानते हुए चलते हैं? स्फेयर मानते हुए चलते हैं। तो four by three pi R cube आएगा, बिल्कुल सही है। Sir volume of unit cell, volume of unit cell क्या आएगी बेटा? यूनिट सेल क्या है? क्यूब है आपका। देखो ना हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, simple cubic, body centred cubic, face centred cubic. Cube की तीनों साइड क्या होती है? सेम होती है, मतलब ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए। क्यूब की तीनों साइड क्या होती है? सेम होती है। तो वॉल्यूम कैसे निकलती है? ए क्यूब। वॉल्यूम कैसे निकलती है बेटा? ए क्यूब। आई बात समझ में? ए के भाई बताएँगे, बोला तो सही, बाद में आएगा, वो भी आएगा, है ना। नाम गजब है आपका, है। वॉल्यूम क्या होती है बेटा? ए क्यूब होगी। वॉल्यूम क्या होगी? ए क्यूब होगी। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखो सिंपल क्यूबिक में मैं आपको सिखाता हूं और आप लोग देखो बीसीसी और एफसीसी में कैसे अप्लाई करना सीख जाओगे। यहां पे ध्यान से लगाना, यहां पे ध्यान से लगाना। सिंपल क्यूबिक में सबसे पहले रिलेशन देखो ए और आर में। क्या ये रिलेशन था? Two R equals to A. ये रिलेशन काम आएगा अभी, ध्यान यहां लगाएँगे बेटा।
फोकस यहाँ पे चाहिए मेरे को आपका। क्या ये रिलेशन था या नहीं था सिंपल क्यूबिक में? सर कहाँ था, सर कहाँ था, ये रहा, कहाँ था, ये रहा, आजा शेर, यहाँ जा, यहाँ जा, यहाँ जा, ये था, हाँ जी सर सही है। जेड इफेक्टिव कितना था ये भी देख लो, जेड इफेक्टिव कितना था, कहाँ गया, ये रहा। जेड इफेक्टिव कितना था, ये रहा, जूम करें, volume of atom four by three pi R cube होता है। हाँ शीतल जी यही तो लिखा मैंने भी, volume of atom four by three pi R cube, ठीक है। आ जाओ, जेड इफेक्टिव कितना है, जेड इफेक्टिव कितना है, जेड इफेक्टिव कितना है, वन। अब ध्यान से देखना, पैकिंग, पैकिंग एफिशिएंसी निकालने वाला हूं मैं यहाँ पे, पैकिंग फ्रैक्शन निकालने वाला हूँ, पैकिंग फ्रैक्शन निकालने वाला हूँ, ठीक है। परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन कैसे निकलोगे, कैसे निकलेगा, Z effective into volume atom की अपॉन वॉल्यूम क्यूब की इंटू हंड्रेड, सही है, सही है, बिल्कुल सही है। जेड इफेक्टिव डालो वन, जेड इफेक्टिव डालो बेटा वन, ठीक है सर। वॉल्यूम ऑफ एटम तो four by three pi R cube, अभी अभी मैंने बताया वॉल्यूम को क्या मानते हुए चलेंगे, स्फीयर मानते हुए चलेंगे, तो वॉल्यूम ऑफ एटम ये आ गई, ठीक है सर। अपॉन, अपॉन, अपॉन नीचे volume of cube, volume of cube क्या है बेटा, A cube, volume of cube क्या है बेटा, ए क्यूब इंटू सौ से मल्टीप्लाई कर दो, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब ध्यान से सुनना, क्या इस ए को टू आर लिख दूं? अरे सर आ गया रिलेशन काम। क्या इस ए को टू आर लिख दूं? देखो ना A equals to two R है ना, तो क्या इस ए को टू आर लिख दूं, टू आर लिख दूं? लिख दो सर, लिख दो सर, लिख दो सर। तो देखो यहाँ पे one into four by three pi R cube upon A को मैंने क्या लिख दिया, ए को मैंने क्या लिख दिया, टू आर का क्यूब लिख दिया, सॉरी टू आर का क्यूब लिख दिया, बिल्कुल सही है, इंटू सौ, इंटू सौ, इंटू सौ। अब यहाँ पे देखो ये आर क्यूब और ये आर क्यूब कैंसिल कर दूं, ये आर क्यूब और ये आर क्यूब कैंसिल कर दूं, हाँ जी। तो ऊपर क्या बच रहा है, फोर पाई बच रहा है, सुनना ध्यान से, ऊपर क्या बच रहा है, फोर पाई बच रहा है, हाँ जी सर, ऊपर बच रहा है फोर पाई, ठीक है सर। नीचे ये थ्री आया और ये टू का क्यूब आएगा, टू का क्यूब क्या होता है, एट, थ्री इंटू एट, बिल्कुल सही है, थ्री इंटू एट, हंड्रेड तो है ही, हंड्रेड तो है ही। जरा इसको काटा पीटी करो, फोर और एट को काटो, फोर और एट को काटो, फोर और एट को काटोगे तो ये जाएगा टू से, तो ये क्या बन रहा है, क्या बन रहा है, ये बन रहा है pi by six into hundred, जो कि जब सॉल्व करोगे, जो कि जब सॉल्व करोगे तो आएगा fifty two point four percentage. Sir क्या ये हमें ध्यान रखनी है? हाँ। क्या ये हमें ध्यान रखनी है? हाँ। किस किस फॉर्म में ध्यान रखनी है, यहाँ पे सुनिए ध्यान से, यहाँ पे सुनिए ध्यान से, एक डब्बा बनाते हैं, यहाँ पे समझाते हैं।
किस किस फॉर्म में ध्यान रखनी है? आपको दोनों फॉर्म में ध्यान रखनी है, क्योंकि सवाल ये देखा गया है कि दोनों फॉर्म में पूछा गया है, ठीक है। दोनों फॉर्म में आप लोगों के सवाल पूछे गए हैं। कौन कौन से फॉर्म में? आपसे जो परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन है वो आपसे डायरेक्टली परसेंटेज भी पूछ सकता है, विच इज 52.4%, ये भी पूछ सकता है। और आपसे पूछ सकता है पाई बाय सिक्स, देखो पाई बाय सिक्स आया था ना, पाई बाय सिक्स आया था, पाई बाय सिक्स आया था, तो आपसे पाई बाय सिक्स भी पूछ सकता है, आपसे पाई बाय सिक्स भी पूछ सकता है, ठीक है, पाई बाय सिक्स भी पूछ सकता है, ठीक है। तो आपको दोनों फॉर्म याद होनी चाहिए, आपको दोनों फॉर्म याद होनी चाहिए, दोनों फॉर्म याद होनी चाहिए, दोनों फॉर्म आनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। अच्छा अब ये बताओ क्या चीजें, चीजें सेम रहेंगी? ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। अब अगर सपोज करो बीसीसी आ गया, बॉडी सेंटर्ड आ गया, सुनना ध्यान से, अगर सपोज करो बीसीसी आ गया, बॉडी सेंटर्ड आ गया, तो क्या यहां पे जेड इफेक्टिव को 2 ले लोगे? हाँ जी sir. Four by three pi R cube आएगा? हाँ जी सर। ए की जगह उसका रिलेशन डाल दोगे, ए की जगह आप बीसीसी का रिलेशन डाल देना। क्या रिलेशन था बीसीसी में? Four R equals to root three है, तो ए की जगह डाल देना four R upon root three. नहीं समझे? नहीं समझे? जैसे सपोज करो बीसीसी का हम निकालें, यहाँ पे छोड़ो, जैसे सपोज करो हम बीसीसी का निकालें, देखो मैं एक बार रफ में निकाल के दिखा दे रहा हूँ, पूरा नहीं निकाल रहा मैं, पूरा नहीं निकाल रहा। तो परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन कैसे निकालोगे? जेड इफेक्टिव कितना है? Two into four by three pi R cube upon A cube आएगा ना, अपॉन ए क्यूब आएगा। तो रिलेशन क्या था? Four R equals to root three A, तो A equals to four R upon root three. तो कुछ नहीं, ए की जगह ये वैल्यू डाल देना, ए की जगह ये वैल्यू डाल देना, four R upon root three का क्यूब। तो आप देखोगे आर क्यूब आर क्यूब तो कैंसिल ही हो जाएगा। यहां से देखो, यहां से आर का क्यूब आएगा और यहां से आर का क्यूब आएगा, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। एरिया बेटा टू डी में लिया जाता है, सौरभ मंडल जी बोल रहे हैं एरिया का क्या? एरिया बेटा टू डी में लिया जाता है, टू डी में नहीं, हमको थ्री डी में चीजें पढ़नी है। हमारे क्यूब क्या होते हैं बेटा? थ्री डी में होते हैं। आई बात समझ में? आई बात समझ में? बताइए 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 बताइए। ये रहा देखो, अब देखो ये रही, ये रही, ये रही, ये रही, ये रही, ये रही, ये रही। यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखो एक बार, सिंपल क्यूबिक, सिंपल क्यूबिक की अभी अभी हमने क्या निकाली, कितनी निकाली? 52.4% पैकिंग एफिशिएंसी है। मतलब पैकिंग एफिशिएंसी मतलब कितना भरा हुआ है, कितना भरा हुआ है। तो देखो पचास परसेंट, फिफ्टी टू परसेंट ही भरा हुआ है, देख रहे हो आप। हम लोग, हम लोग सॉलिड्स को क्या समझते हैं, अरे सॉलिड तो जबरदस्त पैक्ड है, ये है वो है, अरे आधा ही भरा हुआ है, 52.4% ही भरा हुआ है। परसेंटेज वॉइड, वॉइड क्या है बेटा? खालीपन। देसी भाषा में समझे, देसी भाषा में समझे, वॉइड क्या है बेटा? खालीपन, खालीपन, कितना खाली है, एम्प्टीनेस। एम्प्टीनेस गाना सुना है बेटा?
एम्प्टीनेस, एम्प्टीनेस गाना सुना है? And I'm so lonely. बिल्कुल सही है, free space. There's a better place from this emptiness. नहीं सुने हो भाई साहब, क्या नहीं सुने हो? नाइन्टीज का हर किड है ना, नाइन्टीज का हर किड, ठीक है, इस गाने को सुन के पता नहीं किस किस जोन में चले जाता था। हाँ, तूने मेरे जाना कभी नहीं जाना, इश्क मेरा प्यार मेरा, ओ, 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 है ना। नाइन्टीज का हर किड बेटा इस गाने को सुन के अलग जोन में जाता था। कुछ जो, कुछ होता नहीं था, है क्या था क्या हमारे पास, कुछ, कुछ नहीं था हमारे पास, है ना, लेकिन वो अलग ही जोन में चले जाता था, पता नहीं कि जैसे कि यह देवदासी वो है, है ना। सुनना, ठीक है, सुनना बेटा, है ना, गाना सुनिएगा, ठीक है, ठीक है। तो वॉइड क्या होता है बेटा, खालीपन। तो देखो अगर fifty two, fifty two point four percentage भरा हुआ है तो खाली कितना है बेटा, सौ में से माइनस कर दो उसे, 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 ठीक है। और इसे और क्या लिखा जाता है, पाई बाय सिक्स भी लिखा जाता है, इसे पाई बाय सिक्स भी लिखा जाता है, ठीक है। बीसीसी का कितना होता है बेटा, हमने तो नहीं सुना सर, सुनना ना बेटा, सुनना सुनना है ना, अच्छी चीज़ है बेटा, सुननी चाहिए, ठीक है, और ज़्यादा बह मत जाना उसमें ना, बहने की काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है उसमें, ठीक है। मान लो बुड्ढे, hi hi hi, hello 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 hello, आ गए हम वापस, वापस आ गए हम। रिफ्रेश मारो, रिफ्रेश मारो, रिफ्रेश करो, रिफ्रेश करो, रिफ्रेश करो, रिफ्रेश करो। क्लास स्टार्ट हो गई है, वापस स्टार्ट हो गई है। फ़ोन कहाँ गया, वापस बता दें एक बार, एक बार चेक करो, आ गए ना बेटा वापस? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आ गए ना बेटा, आ गए ना बेटा, देख रहे हो बेटा, तुमने हमें बोला और ये लैग कर गया। आ गए? एम्प्टीनेस, एम्प्टीनेस सुनने चले गए थे ऐसा। <laughs> आप सर भावनाओं में बहो मत। आ गए ना, सब सही है ना? ऑडियो वीडियो क्या हो गया यार, ऑडियो वीडियो सही है ना?
ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। बीसीसी में कितना होता है बेटे? 58 परसेंट, 58 परसेंट। और ये पाई के फॉर्म में कितना होता है? Root three by eight, root three pi by eight, root three pi by eight, ठीक है। और एफसीसी में कितना होता है बेटा? 74%। कितना होता है? 74%। यहाँ पे क्या होता है बेटा? Root two pi by six, ठीक है। और यहाँ पे बेटा आपका 100 में से माइनस करके परसेंटेज वॉइड आ जाएगी, 100 में से माइनस करके परसेंटेज वॉइड आ जाएगी। सही है, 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 ठीक है सर, ठीक है सर, ये समझ में आ गया। अब आ जाओ डेंसिटी की बात कर लेते हैं। अब आ जाइए डेंसिटी की बात करते हैं। देखो, देख रहे हो बेटा एम्प्टीनेस का जलवा देख रहे हो, लैग करवा दी, स्ट्रीम लैग करवा दी भैया, स्ट्रीम लैग करवा दी। हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, आ जाओ। डेंसिटी, डेंसिटी क्या होती है बेटा? डेंसिटी का फॉर्मूला बताओ, डेंसिटी का फॉर्मूला बताओ, डेंसिटी का फॉर्मूला बताओ, मास अपॉन वॉल्यूम। डेंसिटी का फॉर्मूला बताओ, मास अपॉन वॉल्यूम। बोलो हाँ या ना? क्या ये सही है? क्या ये सही है? क्या ये सही है? डेंसिटी का फॉर्मूला मास अपॉन वॉल्यूम होता है, डेंसिटी का फॉर्मूला मास अपॉन वॉल्यूम होता है। बिल्कुल करेक्ट बात है सर, बिल्कुल करेक्ट बात है सर, बिल्कुल करेक्ट बात है। अच्छा अब मुझे ये बताओ, अब देखो, अब देखिए कितने होशियार बच्चे हैं हमारे साथ। कौन कौन होशियार है बोलो बेटा? मैं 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 करो, मैं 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 करो सर, मैं होशियार हूँ सर, मैं होशियार हूँ। यहाँ पे देखो, अगर सपोज करो मैंने एन ए एटम्स ले लिए, तो मतलब क्या मैंने एक मोल ले लिया? सपोज करो मैंने एन ए एटम्स ले लिए, तो क्या मैंने एक मोल ले लिया है? अब मैंने एन ए एटम्स ले लिए तो सपोज करो मैंने एक मोल ले लिया ना, एक मोल ले लिया, तो क्या मैंने उसका मास मोलर मास जितना ले लिया होगा? बताओ, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। बिल्कुल सही है सर, आपने जैसे ही एन ए एटम्स लिए, इसका मतलब मोलर मास जितना मास ले लिया होगा, सही है। हमको ये पता है अगर सिंपल क्यूबिक है तो जेड इफेक्टिव कितना होता है, एटम्स कितने होते हैं, इफेक्टिवली 1 ही होता है। बीसीसी है तो जेड इफेक्टिव कितना होता है, 2 होता है। एफसीसी है तो जेड इफेक्टिव कितना होता है, 3 होता है, सॉरी 4 होता है। हमें ये पता है या नहीं पता है? पता है सर। तो अगर एन ए एटम्स हैं तो मोलर मास आ रहा है, लेकिन सपोज करो आपके पास जेड इफेक्टिव एटम्स हो, मतलब सिंपल क्यूबिक में 1, बीसीसी में 2, एफसीसी में 4, तो उनका मास कितना होगा? क्या उनका मास ये होगा, molar mass upon N A into Z effective. अरे यूनिटरी मेथड यार, कब पढ़ा था सर? ये तो सिक्स्थ क्लास में पढ़ लिया था, ये तो सिक्स्थ क्लास में पढ़ लिया था। देखो molar mass upon N A into Z effective, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। तो क्या ये आप लोगों के पास मास आ चुका है?
क्या ये आप लोगों के पास मास आ चुका है? हाँ जी सर। क्या ये आप लोगों के पास मास आ चुका है? हाँ जी सर। सर डेंसिटी क्या होती है? अभी अभी आपने बताया डेंसिटी होती है मास अपॉन वॉल्यूम, डेंसिटी होती है मास अपॉन वॉल्यूम। तो ये मास आ गया, ये मास आ गया M M into Z effective upon N A, और वॉल्यूम, वॉल्यूम, अरे वॉल्यूम तो ए क्यूब, क्यूब की वॉल्यूम कितनी होती है? क्यूब की वॉल्यूम बेटा आजकल कितनी चल रही है मार्केट में? ए क्यूब चल रही है, ए क्यूब चल रही है, ए क्यूब चल रही है। तो ये रहा आपका उत्तर, ये रहा डेंसिटी का फॉर्मूला। याद हो गया, याद हो गया, याद हो गया। Molar mass into molar mass into Z effective upon N A into A cube. N A क्या है बेटा? एवोगेड्रो चाचा का कांस्टेंट। कुछ बच्चे बोलेंगे सर एन ए क्या है सर? ई एन ए का है, एन ए का है, ई एन ए, एन ए क्या है? ई एन ए, एन ए है ना, एन ए क्या है बेटा? Avogadro's constant, Avogadro's constant six point zero two into ten to the power twenty three. ठीक है, आगे चलें बेटा, आगे चलें बेटा, बताइए, आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें। सर आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं, आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं, आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं। ठीक है, आ जाओ, आ जाओ। अब, अब पढ़ेंगे हम किसके बारे में? वॉइड्स के बारे में पढ़ेंगे। मजा आ जाएगा सर, मजा आ जाएगा इसमें, मजा आ जाएगा एकदम, ऐसे थ्री डी इमेजिन करा देंगे आपको। अरे एकदम मजा आ जाएगा, एकदम थ्री डी इमेजिन कर लेंगे इसमें हम, है ना। फिर सवाल भी करेंगे, फिर कुछ हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे, फिर हम लोग कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। वॉइड्स क्या होता है बेटा? खालीनेस। वॉइड्स क्या होती है बेटा? खालीनेस। देखो हम नाम नहीं लेंगे, नाम ले लेंगे उनका, उस गाने का नाम ले लें, ले लेते हैं सर, है ना। वॉइड्स, वॉइड्स क्या होती है बेटा? वेकेंट स्पेसेस, वेकेंट स्पेसेस। कितनी ताकत है बेटा, देख रहे हो प्यार में कितनी ताकत है। वेकेंट स्पेसेस, इसे क्या बोलते हैं बेटा? एम्प्टीनेस। क्या बोलते हैं बेटा? एम्प्टीनेस। क्या बोलते हैं बेटा? खालीपन। क्या बोलते हैं बेटा? खालीपन, खालीपन, बिल्कुल सही है, खाली पान नहीं, खालीपन, खालीपन। ठीक है सर, ठीक है सर, है ना। अच्छा यहां देखो, यहां देखो कैसे निकालते हैं इसे, कैसे निकालते हैं इसे। अगर आपको परसेंटेज वॉइड निकालना है, परसेंटेज वॉइड निकालना है तो क्या करोगे? 100 minus percentage packing fraction, 100 minus percentage packing fraction करोगे तो क्या आ जाएगा? परसेंटेज वॉइड आ जाएगा। 100 में से आप परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन करोगे तो क्या हो जाएगा? वॉइड आ जाएगा। ठीक है। अच्छा सर, इनकी कुछ शेप्स होती है, वॉइड की कुछ शेप्स होती हैं, होती हैं सर। वॉइड की कुछ शेप्स होती हैं, होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? वॉइड की आपकी शेप ट्रायंगुलर भी हो सकती है, अच्छा अच्छा, टेट्राहेड्रल भी हो सकती है, अच्छा अच्छा, हमें सिखा रिया है, ऑक्टाहेड्रल भी हो सकती है, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल भी हो सकती है, और क्यूबिक भी हो सकती है, क्यूबिक भी हो सकती है, क्यूबिक भी हो सकती है। हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ये दो, ये दो हैं हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी। ये कौन है बेटा? खिलाड़ी। हमारे लिए ये है सबसे दो इंपॉर्टेंट, हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल, टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आ जाओ, ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ध्यान से सुनिएगा बेटा, शानदार इमेजिनेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं आगे। ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ऑक्टाहेड्रल वॉइड यहाँ पे देखो, आ जाओ। ऑक्टाहेड्रल वॉइड ओवी से रिप्रेजेंट करेंगे, किससे रिप्रेजेंट करेंगे बेटा? ओवी से, ओवी से रिप्रेजेंट करेंगे। सबसे पहले लोकेशन, सबसे पहले लोकेशन कहाँ कहाँ है देखना, बहुत जबरदस्त सवाल बनेंगे यहाँ से, बहुत जबरदस्त सवाल बनेंगे, है ना। सबसे पहले बेटा लोकेशन, लोकेशन कहाँ होती है इसकी? पहली होती है बेटा बॉडी सेंटर पे, और एक होता है बेटा एज सेंटर पे, एक होता है बेटा एज सेंटर पे। अब यहाँ पे देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैं एज सेंटर को बताता हूं आपको, एकदम इमेजिन करेंगे हम लोग, इमेजिन करेंगे हम लोग, एज सेंटर, एज सेंटर, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, टेक्नोलॉजी का फायदा उठाएंगे। अरे <laughs> टेक्नोलॉजी का फायदा उठाएंगे ना बेटा, ये तो कॉपी करा हुआ है तब से ही, तब से ही कॉपी करा हुआ है, पेस्ट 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 चल रहा है अब तक, है ना, पेस्ट चल रहा है, ठीक है। एज सेंटर पे देखो कहाँ होता है, एज सेंटर पे देखो कहाँ होता है, मैं आपको रेड से हाईलाइट करके दिखाता हूँ। देखो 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 देखो, ये, ये है आपका, ये एज है, देखिए ये एज है, ये एज है, देखो ये एज है, हाँ जी सर, ये एज है, हाँ जी सर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। इसके सेंटर पे देखो ये रहा, इसके सेंटर ये रहा, ये रहा, ये रहा। अच्छा सर ये तो एक ही है, अरे तो बाकी सब, बाकी सब में भी बना दे, ये ले दूसरा, ये ले तीसरा, ये ले चौथा, ये ले पांचवा। अरे अपने पास तो मशीन है भाई, अब अपन तो छठा, ये ले कहाँ गया है ना, पेन काम नहीं कर रहा बेटा, ये ले, अरे अरे क्या हो गया भाई, यहां तो कर रहा है। छठा, ये सातवां, ये आठवां, दिख गए एज के सेंटर पे दिख गए, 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 दिख गए सर, दिख गए सर, दिख गए सर। कैसे दिख रहे हैं? यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखो बेटा, एकदम इमेजिन करवा देंगे, एकदम इतनी शानदार इमेजिनेशन के साथ चलेंगे ना। यहाँ देखो ये रहा एज, ये रहा एज, यहाँ देखो ये रहा आपका एज, देखो ये वाला एज पकड़ लो, ये वाला एज पकड़ लो, तो क्या इसके कॉर्नर पे, इसके कॉर्नर पे एटम है? ये देखो येलो, ये देखो येलो, मतलब इसके कॉर्नर पे ये रहा, देखो ये एटम एक, सही है सर। इसके कॉर्नर पे देखो ये रहा एटम, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर। और बीच में कहाँ है, बीच में क्या है बेटा? ऑक्टाहेड्रल वॉइड। बीच में कहाँ है बेटा? अच्छा एक रह गया, बीच में कहाँ है बेटा? ऑक्टाहेड्रल वॉइड।
है ना। बीच में कहाँ है बेटा? ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो ये रहा बेटा ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ये रहा बेटा ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ये रहा बेटा ऑक्टाहेड्रल वॉइड। अब इतना अब हम समझेंगे, इतना हम समझेंगे कि यहाँ पे सर ने जो गैप दिखाया है ये गैप है नहीं, सही बात है ना। गैप हटा दूं आप बोलो तो, आप बोलो तो गैप हटा दूं। देखो इतनी कोशिशें कर रहे हैं, आय हाय हाय, टाटा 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 टाटा, हो गया, दिख गया, दिख गया, दिख गए, तीन रह गए कहाँ? अच्छा अच्छा बना लेंगे यार वो, आप परेशान क्यों हो रहे हो? ये लो यार, ठीक है, और कहाँ रहा? अब हो गया ना, अब हो गया ना, एक यहाँ भी रह गया था, ये हो गया, ठीक है। ये दिख गया, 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 बिल्कुल दिख गया सर, बिल्कुल दिख गया सर, बिल्कुल दिख गया सर, बिल्कुल दिख गया। तो यहाँ पे अब देखो ये होता क्या है डिस्टेंस, और यहाँ पे देखो डिस्टेंस कहाँ होता है बेटा, ये डिस्टेंस क्या होता है, ब्लू से करेंगे, ब्लू से नहीं करेंगे, पिंक से करते हैं। डिस्टेंस होता है बेटा ये यहाँ पे ए बाई टू। देखो ये पूरी तो एक ही है, ये पूरा डिस्टेंस क्या है ए का। तो यहाँ से अगर मैं सेंटर से आपका डिस्टेंस निकालना चाहूँ, सेंटर से डिस्टेंस निकालना चाहूँ तो ये आता है बेटा आपका, ये डिस्टेंस आता है बेटा ए बाई टू का, ये डिस्टेंस आता है बेटा ए बाई टू, ठीक। ये डिस्टेंस कितना आता है बेटा ए बाई टू, ठीक है। डिस्टेंस कितना आता है बेटा ए बाई टू का, ठीक है, सही है, सही है। बीच में होगा ना बेटा, बीच में होगा, तो यहां से ए बाई टू, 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 ठीक है सर, ठीक है सर। अब सुनिए ध्यान से, अब सुनिए ध्यान से, सुनिए ध्यान से, इसको ले लेते हैं, ऑक्टाहेड्रल वॉइड को लिखते हैं ओ एच वी लिखते हैं, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल वॉइड को हम लोग कैसे लिखते हैं बेटा, O H V, O H V लिखते हैं, ठीक है। तो O H V at edge centre, edge centre पे बेटा कितने ओ एच वी हैं, एजेस कितने होते हैं क्यूब के, एजेस कितने होते हैं बारह, क्यूब के एजेस कितने होते हैं बेटा बारह, और कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन बाय फोर, तो कितने आ गए तीन आ गए, कितने आ गए बेटा तीन आ गए, कितने आ गए बेटा तीन आ गए। वन बाय फोर कॉन्ट्रीब्यूशन होता है एज का, वन बाय फोर कॉन्ट्रीब्यूशन होता है एज का, और होते हैं बारह, होते हैं बारह, ठीक है। तो एज सेंटर की हमने बात कर ली, एज सेंटर की हमने बात कर ली, और कहां है, और कहां है, बॉडी सेंटर पे भी तो है। अब ध्यान से यहां देखना, ध्यान से यहां देखना बेटा, बॉडी सेंटर पे भी तो है, बॉडी सेंटर पे भी तो है, बिल्कुल है, बॉडी सेंटर पे भी है, बॉडी सेंटर पे भी है, बॉडी सेंटर पे भी है। अब यहाँ देखिए एक बार, यहाँ देखिए, इसको कॉपी करके लेके आते हैं, ये दूसरी चीज़ कॉपी कर ली ना अभी, इसको कॉपी करके लेके आते हैं प्रिमिटिव को।
टेक्नोलॉजी है तो बेटा फायदा उठाएंगे ना। यहाँ पे देखो, और कहाँ है, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा, यहाँ देखो, उस हाँ, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है। अब यहाँ देखो बॉडी के सेंटर पे भी है, तो बॉडी के सेंटर पे है तो कहाँ है, रेड से बनाएंगे। बॉडी के सेंटर पे है तो कहाँ बनाएंगे बेटा, ये रहा देखो, ये रहा, ये रहा, ये रहा, बॉडी के सेंटर पे बना दिया, जूम कर देते हैं, बॉडी के सेंटर पे बना दिया, देखो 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 देखो, बॉडी के सेंटर पे बना दिया, बॉडी के सेंटर पे बना दिया। तो ये बॉडी डायगोनल है, हाँ जी सर, ये बॉडी डायगोनल है, हाँ जी सर। तो ध्यान से सुनना, बॉडी डायगोनल बना रहे हैं अब हम, ध्यान से सुनिएगा, बॉडी डायगोनल बना रहे हैं अब हम, ठीक है, बॉडी डायगोनल बना रहे हैं, सुनिएगा। ये रही आपकी बॉडी डायगोनल, ये रही बॉडी डायगोनल। यहां पे आपका एक येलो वाला एटम है, ठीक है, यहां पे आपका एक येलो वाला एटम है, और बीच में कौन है आपका, टेट्राहेड्रल वॉइड। बीच में कौन है बेटा, टेट्राहेड्रल वॉइड। अब आप समझ जाओ कि ये क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं। जो आपकी टेट्राहेड्रल वॉइड होती है, जो आपकी सॉरी जो आपकी बॉडी डायगोनल होती है, इसकी लेंथ कितनी होती है, पूरी बॉडी डायगोनल की लेंथ कितनी होती है, रूट थ्री ए। पूरी बॉडी डायगोनल की लेंथ कितनी होती है, रूट थ्री ए। ये कहां प्रेजेंट है, एग्जैक्टली मिड पर है। ये कहां प्रेजेंट है बेटा, एग्जैक्टली मिड पर, मतलब root three A by two, root three A by. आई बात समझ में, आई बात समझ में, ओहो सही है, सही है, सही है, सही है। तो क्या ये चीज हम समझ गए, क्या ये चीज हम समझ गए? एक तो है बेटा एज के सेंटर पे, एक तो है बेटा एज के सेंटर पे, ठीक है, और एक है बेटा बॉडी सेंटर पे। अब बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन बताओ, बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन बताओ, octahedral void at body centre, contribution बताओ बेटा बॉडी सेंटर का। ए का कंट्रीब्यूशन होता है, कितना होता है बेटा, ए का कंट्रीब्यूशन होता है, और होता भी एक है, तो यहां से वन आ गया, यहां से वन आ गया, यहां से वन आ गया, तो टोटल ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने हो गए, टोटल ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने हो गए, एजेस पे कितने आए थे, एजेस पे कितने आए थे तीन, एजेस पे कितने आए थे तीन, ऑक्टा बॉडी सेंटर पे कितना है वन, तो टोटल कितने आ गए चार, टोटल कितने आ गए बेटा चार। आया समझ में, टोटल कितने आ गए चार, टोटल कितने हो गए चार। आ गया समझ में, आ गया समझ में, आ गया समझ में। ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होते हैं चार, लेकिन सर टेट्राहेड्रल का क्या केस है, टेट्राहेड्रल का क्या केस है, टेट्राहेड्रल का क्या केस है, टेट्राहेड्रल सिर्फ और सिर्फ बॉडी डायगोनल पे। सुनना ध्यान से, ये पूछेंगी चीजें बेटा आपसे, सवाल करेंगे आज बेटा छह बजे की क्लास में, सब बच्चे चाहिए मुझे, क्योंकि ये इमेजिनेशन करने वाला चैप्टर है। सब बच्चे चाहिए आज मुझे छह बजे वाली क्लास में, ठीक है। फटाफट से एनरोल कर लो, पिन करा रखा है, पिन कर, मैं टीम को पहले ही बोल देता हूं, मैं पहले ही क्लासेस लगा देता हूं कि भैया पिन कर दो ताकि बच्चे को दिक्कत नहीं हो, बच्चे को दिक्कत नहीं हो। छह बजे आज सभी बच्चों को चाहिए, सभी बच्चे चाहिए मेरे को। कहाँ होते हैं? बॉडी डायगोनल पे। अब सुनिएगा ध्यान से, अब सुनिएगा ध्यान से, क्या ये बॉडी डायगोनल है? इधर आओ, फटाफट आओ, इमेजिनेशन करवा रहे हैं शानदार। क्या ये बॉडी डायगोनल है? हाँ जी। एक बॉडी डायगोनल पे सुनना ध्यान से, एक बॉडी डायगोनल पे, एक बॉडी डायगोनल पे टेट्राहेड्रल वॉइड को हम लिख रहे हैं बेटा टीएचवी से, दो टीएचवी होते हैं। कहाँ होते हैं बेटा? दो टीएचवी होते हैं, दो टीएचवी होते हैं। कैसे सर, कैसे सर? यहां देखो, यहां देखो, ये बॉडी डायगोनल है, ये बॉडी डायगोनल है, हाँ जी सर। तो एक टेट्राहेड्रल वॉइड लगा यहाँ पे, ठीक है, इसको थोड़ा सा चाहे तो इधर कर दे, ठीक है, एक लगा यहां, एक लगा यहां, ये होते हैं, ये होते हैं, ये टेट्राहेड्रल वॉइड, ये टेट्राहेड्रल, ये टेट्राहेड्रल वॉइड, ये टेट्राहेड्रल। आई बात समझ में, आई बात समझ में। मतलब सर कैसा हो रहा है सर? टाइम चेंज क्या है सर? छह बजे है बेटा स्पेशल क्लासेस आपकी बेटा, आपसे छह बजे है, छह बजे आपकी स्पेशल क्लासेस है। अब यहाँ पे देखो, ये मैं एक बॉडी डायगोनल बनाऊं, ये मैं एक बॉडी डायगोनल बनाया, ठीक है सर। सुनना आप ध्यान से, सुनना आप ध्यान से। कोने में क्या है बेटा आपका एक एटम, कोने में क्या है बेटा आपका एक एटम। टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ है बेटा? टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ है बेटा? यहां। टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ है बेटा? यहां पे। बॉडी डायगोनल पे दो टेट्राहेड्रल वॉइड है, दो टेट्राहेड्रल वॉइड है एक बॉडी डायगोनल पे। सुनिएगा ध्यान से, बॉडी बॉडी डायगोनल की लेंथ बताइए फटाफट से बेटा, बॉडी डायगोनल की लेंथ बताओ, बॉडी डायगोनल की लेंथ बताओ, बॉडी डायगोनल की लेंथ बताओ, बॉडी डायगोनल की लेंथ बताओ sir. Root three, root three, root three, root three. अब यहां पे देखो, यहां पे देखो, यहां पे देखो, इसको, इसको समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो। अब यहां पे देखो, यहां पे क्या पूछा जाता है, एक से इसका डिस्टेंस कितना है? Root three, root three A by four. बड़े ध्यान से सुनना, बड़े ध्यान से सुनना। ये आपका कॉर्नर है, ये आपका कॉर्नर है। कॉर्नर से टेट्राहेड्रल वॉइड का डिस्टेंस कितना है? Root three A by four. Corner से टेट्राहेड्रल वॉइड का डिस्टेंस कितना है? Root three A by four. और दो टेट्राहेड्रल वॉइड्स में डिस्टेंस कितना है? दो टेट्राहेड्रल वॉइड में डिस्टेंस कितना है? Root three A by two.
ऐड करो सबको, root three A by four, root three A by two, root three A by four, total आएगा रूट थ्री, रूट थ्री है। क्या ये समझे? कॉर्नर से टेट्राहेड्रल वॉइड का डिस्टेंस कितना? Root three A by four. Corner से टेट्राहेड्रल वॉइड का डिस्टेंस कितना? Root three A by four. दो टेट्राहेड्रल वॉइड में डिस्टेंस कितना? Root three A by two. आया समझ में? आया समझ में? आया समझ में? Clear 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 clear. तो एक बॉडी डायगोनल में, एक बॉडी डायगोनल में कितने टेट्राहेड्रल वॉइड हैं? दो टेट्राहेड्रल वॉइड, दो टेट्राहेड्रल वॉइड। तो चार बॉडी डायगोनल होती है क्यूब में, कितने होंगे बेटा? एट टेट्राहेड्रल, एट टेट्राहेड्रल। एक में बेटा दो हैं तो चार में बेटा ऑब्वियसली कितने होंगे? आठ। कितने होंगे? आठ होंगे। तो और सबका कंट्रीब्यूशन एक होता है। देखो देखो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, क्या ये दोनों टेट्राहेड्रल वॉइड क्यूब के अंदर ही है? क्या ये दोनों टेट्राहेड्रल वॉइड क्यूब के अंदर ही है ना? दोनों टेट्राहेड्रल वॉइड क्या है? क्यूब के अंदर। तो दोनों का कंट्रीब्यूशन क्या है? वन वन। दोनों का कंट्रीब्यूशन क्या है? वन वन। तो देयरफॉर, देयरफॉर टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होते हैं बेटा? आठ होते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होते हैं बेटा? आठ होते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होते हैं बेटा? आठ होते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होते हैं बेटा? आठ होते हैं। ऑक्टाहेड्रल कितने आए थे? ऑक्टाहेड्रल कितने आए थे? चार। टेट्राहेड्रल कितने आ रहे हैं बेटा? आठ। अब कौन आएगा बेटा? नोटवा। अरे सर <laughs> जाते जाते भी नोटवा दोगे, आते आते भी नोटवा दोगे, क्या सिलेक्शन करवा के ही मानोगे क्या? हाँ बिल्कुल सही है, हाँ। लेकिन ये जो नोटवा है ना बेटा, this is valid, valid only for, only for FCC and HCP। बताऊंगा है ना बेटा, सेकेंड पार्ट में बेटा एचसीपी भी बनाना सीखेंगे। सेकेंड पार्ट में खत्म हो जाएगा आपका, है ना, सेकेंड पार्ट में बेटा आपका खत्म हो जाएगा ये चैप्टर है। देखो मैंने, देखो आज आप लोगों की बहुत शानदार बेस बन चुका है ना। आज जिसने ये क्लास जिसने करी है उसको मजा तो आया होगा, इंटरेस्ट डेवलप हुआ होगा कि हाँ जी सर solid state में चीजें दिख रही हैं। आया ना, आया ना। आज की क्लास में, आज की क्लास में इंटरेस्ट तो डेवलप हुआ होगा कि हाँ जी सर चीजें दिख रही हैं, है ना। अब बस नेक्स्ट क्लास में इसे अब वाइंड अप कर देंगे, नेक्स्ट क्लास में इसे अब वाइंड अप कर देंगे, ठीक है। पार्ट टू आएगा, पार्ट टू कब आएगा उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। पार्ट टू कब आएगा उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं, ठीक है, ठीक है। ये वैलिड है बेटा एफसीसी और एचसीपी के लिए। मुझे बताओ number of atom, number of atom in FCC बताना जरा मेरे को, जेड इफेक्टिव बताना, जेड इफेक्टिव बताना एफसीसी में बेटा, जेड इफेक्टिव बताना एचसी, एफसीसी में चार होता है, हाँ जी सर, चार होता है, हाँ जी sir. Number of number of octahedral void कितने थे? चार। और नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड कितने आए? आठ आए। कितने आए? आठ आए। कितने आए? आठ आए। तो देयरफॉर मैं ये बोल सकता हूं, सुनना ध्यान से, देयरफॉर ये मैं बोल सकता हूं कि अगर एटम्स Z है, देखो चार एटम थे तो चार ही ऑक्टाहेड्रल वॉइड आए। अगर एटम बेटा Z है, Z कुछ भी हो सकता है, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होंगे बेटा? टू जेड। ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होंगे बेटा? Sorry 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 sorry, octahedral void कितने होंगे? Z होंगे। Z Z है ना बेटा, यहाँ पे चार तो यहाँ पे भी चार। और टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे? डबल होंगे, मतलब टू जेड होगा। कितना होगा? टू जेड होगा। अजी तकते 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 हान गुजारों। हाँ बताइए, बताओ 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 बताओ, सही है या नहीं है बताइए, सही है या नहीं है बताइए। सुना है गाना, सुना है? इश्क करूं या करूं इबादत, इश्क करूं या करूं इबादत, इक्को ही गल है, माशाअल्लाह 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 ओ, है ना सर आज मजा आ गया है ना, आज सही में मजा आ गया यार, क्या डायग्राम बने हैं यार, मतलब मतलब भैया उड़ा दिए आज तो, भैया उड़ा दिए। और सबसे खतरनाक किसमें उड़ाए है? सबसे खतरनाक किसमें उड़ाए अपन? सब में ही खतरनाक उड़ाए नहीं, ये भी बढ़िया बना है, ये भी बढ़िया बना है, ये भी बढ़िया बना है, आय हाय हाय, है, है? आज बढ़िया बने हैं, क्या बोलते हो, है ना। इसके बाद ये देखो क्या बनाया है, क्या ऑक्टाहेड्रल वॉइड में तो उड़ा ही दिए, एक लाइक तो बनता है इससे, है थोड़ा बहुत देखो टेक्नोलॉजी को क्रेडिट है, लेकिन बाकी क्रेडिट मेरे को भी दे दो यार थोड़ा बहुत। देखो कॉपी पेस्ट किया हुआ तो क्या हो गया यार, गोले तो हमने ही बनाए हैं, ये गोले तो हमने ही बनाए, दिखा दिए ना बेटा गोले आप लोगों को बना बना के, देख रहे हो। थोड़ा बहुत क्रेडिट तो दे दो यार, एक लाइक तो दे दो यार, एक दे दो, चलो आज दे ही दो यार, जिसने बेटा आज तक भी लाइक नहीं करा हो आज कर ही देगा, हम्म? ठीक है। अजी तक तह तक तह तक तह आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ। क्वेश्चन, क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। देखो बोल रहा है find formula of, find formula, चलो बस यही है, फाइंड फॉर्मूला, फाइंड फॉर्मूला बोल रहा है। क्या बोल रहा है, एकदम देसी भाषा में क्वेश्चन लिख के बता रहा हूँ आपको बेटा, वो अंग्रेजी में देगा, ये यहाँ पे है वो वहाँ पे है, मैं एकदम देसी भाषा में आपको लिख के बता रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है ना, फटाफट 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 क्वेश्चन करते हैं, देखना बहुत बहुत मजा आएगा, क्वेश्चन में मजा आएगा। सपोज करो ए कॉर्नर में प्रेजेंट है, ठीक है, बी प्रेजेंट है बेटा बॉडी सेंटर में। आप फॉर्मूला बताइएगा मेरे को, जल्दी जल्दी हो जाएंगे, बिल्कुल जल्दी हो जाएंगे। सी है बेटा फेस सेंटर में, फॉर्मूला निकालना है, चलिए जल्दी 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 जल्दी।
जल्दी। साइंटिस्ट बना रहे हैं बेटा आज आपको, फॉर्मूला बना लोगे आज आप, साइंटिस्ट बना रहे हैं आज आप। ए बेटा कहाँ है? कॉर्नर पे। कॉर्नर कितने होते हैं? आठ। कंट्रीब्यूशन वन बाई एट कितना हो गया? वन। बॉडी सेंटर कितने होते हैं? एक। कंट्रीब्यूशन वन कितना हो गया? वन। फेस सेंटर कितने फेसेस थे? छह। तो फेस सेंटर भी कितने? छह। कंट्रीब्यूशन कितना? हाफ, कितना हो गया? तीन। कितना हो गया? तीन। तीन आएगा ना बेटा। सी फोर कौन बोल रहा है? तीन आएगा ना बेटा। तो फॉर्मूला क्या आ रहा है? ए बी सी थ्री। सही है, सही है। इश्क करो या करो इबादत, इश्क करो या करो, सही है ना, सही है ना। और बताओ, चलो और बताओ, और बताओ। यहां देखो ए प्रेजेंट है सपोज करो कॉर्नर पे, बी प्रेजेंट है बॉडी सेंटर पे। मैं बता रहा हूं इसका सेकंड पार्ट कब आएगा। ये सेकंड पार्ट इसका कल नहीं आएगा, सेकंड पार्ट इसका कल नहीं आएगा ना, सेकंड पार्ट कल नहीं आएगा। मैं आपको बता रहा हूँ इसका सेकंड पार्ट कब आएगा। मैं बता दूँ, मैं टीम को भी बोल दूंगा, टीम को भी बोल दूंगा, क्योंकि मैंने यार कल का जो सेशन है वो मैंने बता रखा है। कल का सेशन है ना, मैंने वो टीम को बता रखा है और वो टीम लगा देगी, तो कल का सेशन हम डिस्टर्ब नहीं कर सकते, कल परसों का, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ इसका, इसका सेकंड पार्ट कब आएगा, ठीक है। तो कल क्लास है, कल क्लास है, बता रहा हूँ मैं, कल का, कल का आपको पूरा शेड्यूल दे रहा हूँ मैं। चलिए आ जाओ, बताओ क्या बन रहा है, बताइए क्या बन रहा है। कॉर्नर, ए बेटा कॉर्नर पे है, आंसर बताओ बेटा, आंसर बताओ। सलोनी बोल रहे सर चार तो चार होता है ना एफसीसी में, तो बेटा ये एफसीसी कहाँ है? मैंने कब बोला एफसीसी है? यहाँ पे कॉर्नर में भी है, बॉडी सेंटर में भी है, फेस सेंटर में भी है। एफसीसी में भी तो सिर्फ और सिर्फ कॉर्नर और फेस सेंटर में होता था, ये बेटा अलग हैं, वो तो स्टैंडर्ड थे। सिंपल क्यूब, बीसीसी, एफसीसी स्टैंडर्ड होते हैं, ये बेटा स्टैंडर्ड नहीं है, ये हम एग्जाम्पल्स देख रहे हैं। देखो कॉर्नर, कॉर्नर कितने होते हैं? आठ, कंट्रीब्यूशन वन बाई एट कितना हो गया? वन। बॉडी सेंटर कितना होता है बेटा? एक, कंट्रीब्यूशन वन कितना हो गया? वन हो गया। फेस सेंटर कितने होते हैं बेटा फेसेस? छह, कंट्रीब्यूशन हाफ कितना आ गया? तीन आ गया, कितना आ गया? तीन। एज, एज सेंटर कितने एजेस होते हैं बेटा? बारह, और एज का कंट्रीब्यूशन कितना? वन बाय फोर, तो कितना हो गया? तीन। देखो ये कंट्रीब्यूशन है, मैं आपको हाईलाइट करके बता देता हूं। कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन वन बाय एट, ठीक है, बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन वन, फेस सेंटर का हाफ, एज सेंटर का वन बाय फोर। तो आंसर क्या आ गया बेटा आपका? A B C three D three.
इश्क करूं या करूं इबादत, इश्क करूं या करूं इबादत, कोई गल है। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, सही है, सही है, सही है। आ जाओ बेटा, अब देखो थोड़ा सा ए पे कौन है बेटा, कॉर्नर्स में, सुनिएगा ध्यान से, ए पे कहाँ है बेटा, कॉर्नर है। बी आपको मैं बताता हूं ऑल्टरनेट फेस सेंटर, सुनना ध्यान से, ऑल्टरनेट फेस सेंटर। अब सुनिएगा ध्यान से, अब सुनिएगा ध्यान से, अब सुनिएगा ध्यान से, ऑल्टरनेट फेस सेंटर, इसका जरा ट्राई करो एक बार, चलो ट्राई करो फिर मैं बताता हूँ। सर कल क्लास ऑफ रहेगी क्या? नहीं भाई, कल कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, मैं आपको बता रहा हूं ना, आप रुको पांच मिनट नहीं रुकोगे, सवाल नहीं करवाऊं, बता रहा हूं, रुक जाओ, रुक जाओ बेटा, रुक जाओ ना, बता रहा हूं मैं आपको, पूरा प्लान बता रहा हूँ, न्यू ईयर का भी प्लान बता देता हूँ, मेरा जो न्यू ईयर का प्लान है वो भी मैं अभी आपको डिस्कस करके जाता हूँ बस। चलो कॉर्नर कितने हैं सर, आठ हैं, contribution eight into one by eight, कितना आ गया, वन आ गया। ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है सर, इसमें तो, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ऑल्टरनेट फेसेस क्या होते हैं सर, ऑल्टरनेट फेसेस क्या होते हैं, ऑल्टरनेट फेसेस क्या होते हैं बेटा, जो ऑल्टरनेट फेस होते हैं ना वो कितने होते हैं, दो होते हैं। सुनिएगा ध्यान से, ऑल्टरनेट फेस कितने होते हैं, दो। मतलब हम क्या बोलना चाह रहे हैं, ऑल्टरनेट फेस बोल, बोलना क्या चाह रहे हैं, सामने दीवार तो पीछे दीवार, ये वाला बोलना चाह रहे हैं, राइट वाली दीवार तो लेफ्ट वाली दीवार, दो ही होते हैं, दो ही होते हैं। सीलिंग तो फ्लोर, तो ऑल्टरनेटेड, ऑल्टरनेट फेस कितने होते हैं, दो होते हैं। ऑल्टरनेट फेस कितने होते हैं बेटा, दो होते हैं। अपोजिट वाले बोलना चाह रहे हैं, मतलब ये तो ये दो गए ना, ये राइट वाला तो लेफ्ट वाला, फ्लोर तो आपका ग्राउंड। तो ऑल्टरनेट फेस कितने होते हैं, दो। तो ऑल्टरनेट फेस सेंटर भी कितने होंगे, दो होंगे। अच्छा, फेसेस का कंट्रीब्यूशन हाफ होता है, तो कितना आ गया, वन आ गया। कितना आ गया, वन आ गया। कितना आ गया, वन आ गया। सही है, आया समझ में, आया समझ में? तो क्या फॉर्मूला आ रहा है, क्या फॉर्मूला आ रहा है, ए बी। क्या फॉर्मूला आ रहा है, ए बी। क्या फॉर्मूला आ रहा है, ए बी। सही है, हाँ, आमने सामने वाले, बिल्कुल सही है, आमने सामने वाले। आगे समझ में, आगे समझ में, आगे समझ में। अरे अब एक, अ, पूर्णिमा जी बोल रहे हैं सर ऑल्टरनेट फेस तीन क्यों नहीं? अब पूर्णिमा जी समझ क्या रही हैं, एक छोड़ के एक। अब समझो ये कंफ्यूजन क्या हो रहा है, कंफ्यूजन क्या हो रहा है। ऑल्टरनेट फेस ये नहीं है कि ये एक दीवार इसको छोड़ दो, फिर ये दूसरी दीवार फिर इसको छोड़ दो, फिर ये तीसरी दीवार फिर इसको छोड़ दो, ऐसे नहीं है, ऐसा नहीं है। आप समझ रहे हो पूर्णिमा जी का डाउट समझ रहे हो? पूर्णिमा जी बोल रही है तीन क्यों नहीं है, तो वो पूर्णिमा जी क्या ले रही है, एक ये ले रही है तो ये वाली दीवार नहीं ले रही, ऑल्टरनेट है ना, इंग्लिश में जा रही है वो, इंग्लिश में जा रही है। ये ले रही है तो ये नहीं ले रही, ये ले रही है तो ये नहीं ले रही, ग्राउंड ले रही है तो सीलिंग नहीं ले रही है। ये नहीं है, ये नहीं है। ऑल्टरनेट का मतलब क्या, अपोजिट, ये तो ये दो, दो बस, दो, ये दो, या फिर ये दो, या फिर ये दो। समझ गए? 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 अच्छा, ऐसे ही अगर सपोज करो ये हुआ, सपोज करो ये हुआ कि ए कहाँ है कॉर्नर पे, और सपोज करो बी क्या है ऑल्टरनेट एजेस पे, ऑल्टरनेट एजेस पे, ऑल्टरनेट एज की बात हो रही है, ऑल्टरनेट एज की बात हो रही है, ऑल्टरनेट एज की बात हो रही है, ऑल्टरनेट एज की बात हो रही है। देखो कॉर्नर में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आठ कॉर्नर होते हैं, कंट्रीब्यूशन वन बाई एट, क्या आ गया वन, क्या आ गया वन, क्या आ गया वन। ऑल्टरनेट एज कितने होते हैं सर? ऑल्टरनेट एज कितने होते हैं बेटा? चार होते हैं। ऑल्टरनेट एज कितने होते हैं बेटा? चार होते हैं। कंट्रीब्यूशन एज का कंट्रीब्यूशन वन बाय फोर, कितना आ गया वन, कितना आ गया वन, ठीक है, कितना आ गया वन। इस चीज को ध्यान रखिएगा बेटा। ऑल्टरनेट एजेस कितने होते हैं मैं आपको इमेजिन करवा दूंगा नेक्स्ट क्लास में, वैसे आप ध्यान रखेंगे तो आपकी सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। ऑल्टरनेट एज कितने होते हैं बेटा? चार होते हैं। ऑल्टरनेट एज कितने होते हैं बेटा? चार होते हैं, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ध्यान रखिए, ध्यान, ठीक है। अब क्यों क्या मत पूछो इसमें, क्यों क्या मत पूछो, ठीक है। जबरदस्त इमेजिनेशन करनी पड़ती है इसमें, है ना, जबरदस्त इमेजिनेशन है। आप चार, आप चार ध्यान रखिए, ध्यान रख लो यार, एक चीज तो ध्यान रख लो, ध्यान रख लो, ठीक है, ठीक है। एक लाइक तो बनता है यार, क्या बोलते हो? फटाफट से लाइक कर दीजिए सेशन को, फटाफट से लाइक कर दीजिए सेशन को, फटाफट से लाइक कर दीजिए सेशन को, ठीक है। अच्छा एक पूरा प्लान सुन लो बेटा, आप पहले प्लान सुन लो फिर जा चले जाइएगा। सुन लिए एक बार, सुन लिए, सुन लिए, सुन लिए। आज बेटा छः बजे solid state क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे धुआंधार तरीके से। मैं अभी लिंक भेज रहा हूँ, लिंक बेटा मैंने चैट सेक्शन में भी एनरोल करा दिया, चैट सेक्शन में भी देखो पिन करवा दिया, एनरोल कर लेना। कल बेटा क्या होगा, कल क्या है बेटा, ट्वेंटी नाइन्थ, ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टीएथ को आपका ये दो दिन चलेगा कोऑर्डिनेशन, है ना। सर solid state ही करा देते यार, मैं solid state करा देता, लेकिन मैंने टीम को पहले ही बोल दिया है कोऑर्डिनेशन के लिए। जो बैकएंड की हमारी टीम होती है, जो हमारे सेशंस लगाती है, वो मैंने यार टीम को बोल दिया है कोऑर्डिनेशन का, अब यार वो चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन ही हम लोग करेंगे। कोऑर्डिनेशन से बेटा तीन, तीन क्वेश्चन पक्के हैं neet में, तीन क्वेश्चन बेटा पक्के हैं neet में। तो कल बेटा हम यही करेंगे यार, थर्टीएथ और थर्टी फर्स्ट को हम यही करेंगे, ठीक है। सॉरी ट्वेंटी नाइन और थर्टी को, ट्वेंटी नाइन और थर्टी को, ठीक है।
थर्टी फर्स्ट बेटा आपका ऑफ रहेगा, मैंने आपको पहले ही बोला था, एक छुट्टी मैं लूंगा बेटा, एक छुट्टी मैं लूंगा, एक छुट्टी मैं लूंगा, और फर्स्ट तो आपका संडे है, है ना। अच्छा सुनो सुनो सुनो, थर्टी फर्स्ट दिसंबर यूट्यूब ऑफ है, यूट्यूब ऑफ है, लेकिन आपको ध्यान है वीकली टेस्ट हो रहे हैं हमारे। कितने बच्चों को ध्यान है वीकली टेस्ट हो रहे हैं हमारे? कितने बच्चों को ध्यान है वीकली टेस्ट हो रहे हैं हमारे? कितने बच्चों को ध्यान है वीकली टेस्ट हो रहे हैं? हम आपके वीकली टेस्ट ले रहे हैं, जो जो हफ्ते में मैं पढ़ा रहा हूं वो मैं आपका टेस्ट भी ले रहा हूं। तो थर्टी फर्स्ट को, जो कि सैटरडे है, इस बार बेटा सैटरडे को ले रहा हूं मैं टेस्ट, क्योंकि बेटा संडे आपका फर्स्ट जनवरी है, संडे का कुछ ना कुछ प्लान बन जाएगा और फिर आपका वीकली टेस्ट रह जाएगा, और मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता, मैं आपका टेस्ट लेना चाहता हूं। तो सैटरडे को बेटा इस बार आपका यूट्यूब तो ऑफ है, लेकिन वीकली टेस्ट है, वीकली टेस्ट है, वीकली टेस्ट है। चैप्टर्स आप लोग मेरे से सुन लीजिए जो इस हफ्ते हमने पढ़े हैं। इस हफ्ते कौन कौन सा पढ़ा हमने? काइनेटिक्स पढ़ा, नहीं काइनेटिक्स तो पिछले हफ्ते था। इस हफ्ते कौन कौन सा पढ़ा है? अरे कल कौन सा चैप्टर पढ़ा था देख रहे हो? कल कौन सा चैप्टर पढ़ा था हमने? अरे बता दो यार भाई साहब। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो भैया दो दिन से इलेक्ट्रो ही तो पढ़ रहे थे। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो ठीक है। solid state जितना करवाया है, आगे का नहीं आएगा। solid state जितना करवाया है, solid state जितना करवाया है उतना, जितना करवाया है उतना, और कोऑर्डिनेशन, और कोऑर्डिनेशन, और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ये तीन है आपका सिलेबस, ये तीन है सिलेबस। स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, पहले पूरे इस टाइम टेबल का स्क्रीनशॉट ले लो, हमारे साथ ले लो, हम थोड़ा बहुत तो आ जाते हैं, थोड़ा बहुत आ जाते हैं हम बेटा, थोड़ा बहुत आ जाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। इलेक्ट्रो ये और ये, इसका टाइम मैं बता दूंगा आपको, टाइम मैं आपको बता दूंगा, टाइम मैं आपको बता दूंगा, टाइम मैं डिसाइड कर रहा हूं अभी एग्जैक्टली कब होगा, टाइम मैं बता दूंगा। लेकिन देखो मेरी बात सुनो, प्रैक्टिस क्लास और वीकली टेस्ट, स्पेशल क्लासेस कोई भी बेटा छोड़ेगा नहीं, लाइव ही आना है। उसका आप बेनिफिट, मैक्सिमम बेनिफिट तब उठा पाओगे जब आपका टाइम बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करोगे, पोल बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करोगे। दो हज़ार बच्चा बैठा होगा, चार हज़ार बच्चा बैठा होगा, और फिर आप लोगों को आपकी रैंकिंग मिलेगी, आपको पता चलेगा कि यार किस तरीके से चलना है, किस तरीके से चलना है। तो ये क्लासेस बेटा आप लोगों को लाइव ही अटेंड करनी है, वीकली टेस्ट भी, और शाम को छह बजे जो स्पेशल क्लास होती है, again it is absolutely free. Spartan code लगाना है, एनरोल कर लेना है, स्पार्टन कोड लगाना है, एनरोल कर लेना है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। छह बजे मिल रहे हो, छह बजे मिल रहे हो, एक टाइम बाउंडेड अप्रोच में आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, ठीक है। इस वीकली टेस्ट का टाइम मैं आपको बता दूंगा, जो कि थर्टीएथ दिसंबर को होगा। कब होगा बेटा? थर्टीएथ दिसंबर को होगा। ये रहा आपका सिलेबस, और मैं ये कम्युनिटी पे भी डलवा देता हूं, मैं ये कम्युनिटी पे भी डलवा देता हूं।
एक, एक जनवरी का प्लान है बेटा, एक जनवरी पे छुट्टी है, आप लोगों की छुट्टी है, है ना। बाकी मेरे कुछ जो प्लान्स है उसको आप छोड़ो, उसको आप छोड़ो, ठीक है, है ना। हैशटैग, अरे जिद है भाई, फोड़ेंगे, बताओ फोड़ेंगे या नहीं? अरे बताओ यार, अरे फोड़ेंगे या नहीं फोड़ेंगे? फोड़ेंगे या नहीं फोड़ेंगे बताओ जरा। अरे सर जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। क्या बोलती है पब्लिक, क्या बोलती है पब्लिक, क्या बोलती है पब्लिक, ठीक है। चलिए चलिए शाम को बेटा छह बजे मिलते हैं solid state के साथ, है ना, शानदार तरीके से प्रैक्टिस करते हैं। ये कल, कल कोऑर्डिनेशन कंपाउंड करते हैं, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड करते हैं बेटा मॉर्निंग में नौ बजे। तीन क्वेश्चन आपके नेक्स्ट दो दिन में पक्के करते हैं। वीकली टेस्ट का भी मैंने बता दिया है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को है, टाइम मैं आपको बता दूंगा। इलेक्ट्रो, solid state और कोऑर्डिनेशन आपका सिलेबस है। solid state जितना पढ़ाया है उतना ही आएगा, जितना पढ़ाया है उतना ही आएगा। हाँ, solid state का नेक्स्ट पार्ट कब आएगा ये भी सुन लो, ये तो बताना ही भूल गया मैं। solid state का नेक्स्ट पार्ट कब आएगा? solid state का, solid state का नेक्स्ट पार्ट कब आएगा? सेकंड पार्ट कब आएगा बेटा आपका? सेकंड जनवरी। सेकंड पार्ट है ना बेटा, तो सेकंड जनवरी को आएगा। थर्ड पार्ट होता तो बेटा थर्ड जनवरी को लेते, लेकिन ये तो सेकंड पार्ट ही है, सेकंड पार्ट ही है तो सेकंड जनवरी को लेंगे अगेन मॉर्निंग में नौ बजे, मॉर्निंग में नौ बजे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए thank you very much. Video को बेटा लाइक कर दीजिएगा, खूब सारा प्यार दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सारे सब्जेक्ट का बहुत ही अमेजिंग कंटेंट यहाँ पे आप लोगों को मिल रहा है, ठीक है। बढ़िया तरीके से पढ़ते रहिए। Till then take care everyone, have a great day, see you guys, bye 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 bye.